है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर और strategic leadership. डन। आपने बचपन में भी पढ़ा होगा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, पढ़ा था, उसमें हायरार्की पढ़ी थी आपने। हाँ, आइए, क्या ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर जरूरी है किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए? हाँ, आप बताओ। सुनिएगा, अभी हमने चैप्टर चार, पाँच और छह में क्या पढ़ा था बताना? Corporate level strategy, business level strategy और ऑपरेशनल स्ट्रेटेजी। यानी ये तो हम सीख गए कि स्ट्रेटेजी बनेगी किस किस लेवल पे कैसे कैसे। अब जो सात और आठ है उसमें बात होगी इम्प्लीमेंटेशन पार्ट पे, है ना। स्ट्रेटेजी बन गई, अब उसको इम्प्लीमेंट करेंगे और साथ में इम्प्लीमेंट करेंगे कैसे कैसे किस किस लेवल पे होगी, और आठ में उसको कंट्रोल करेंगे। जो चैप्टर नंबर एट है वो कंट्रोलिंग का है, वहां पे स्ट्रेटेजिक कंट्रोल के बारे में बात होगी। डन। आइए देख लेते हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्या बोलता है। कह रहा है refers to the company formal configuration arrangement of the employee that link authority, communication, right and duties of the organization. पढ़ाने लायक है कुछ? बोलो। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर का मतलब है हमारी ऑर्गेनाइजेशन का ढांचा पूरा, यानी किस तरीके से हमारी जो हायरार्की है वो बटी हुई है, हॉरिजॉन्टल है, वर्टिकल है, किस तरीके से। अभी देखेंगे different different type of organizational structure भी हमें डिस्कस करने हैं। चले आइए। कह रहा है determine the decision making process, how the role, power, responsibility are assigned, coordinated and how the information flow between the different level of a organization. कह रहा है कैसे इंफॉर्मेशन फ्लो होगी, कैसे कोऑर्डिनेशन होगा, कैसे राइट एंड ड्यूटीज असाइन होंगे, कैसे हम एक साथ सिंक्रोनाइज वे में काम करेंगे। इस अगर पूरे स्ट्रक्चर को हम एक वर्ड में बोलें तो उसे हम क्या बोलते हैं? ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर। जो हमने ट्रेडिशनल पढ़ा था कि टॉप लेवल होता है, मिडिल लेवल होता है, लोअर लेवल होता है, वही है। आइए, कह रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है? कह रहा है organizational structure must fit with the company's strategy and facilitate its implementation. Ineffective organization structure match may result in the rigidity and lead to unachievement of objective. ध्यान से सुनिएगा, ये एक इंपॉर्टेंट बात लिखी है यहाँ पे। कह रहा है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए जो फिट करे कंपनी की स्ट्रेटेजी को, यानी जो हमारी कंपनी की स्ट्रेटेजी से मिलता जुलता हो। आ रहा है या नहीं आ रहा? जैसे मैं आपको बताता हूँ, आपने आर डब्ल्यू ए का नाम सुना है, वेलफेयर सोसाइटी होती है, वहाँ का एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बिल्कुल अलग होता है। वहाँ पे ऑथर होता है, सेटलर होता है, ऑथर सेटलर सेम होता है, फिर वो ट्रस्टी अपॉइंट करता है, ट्रस्टी उसके लिए काम करते हैं। अगर मैं किसी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी की बात करूं, वहाँ का ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बिल्कुल अलग होता है, टॉप मैनेजमेंट होता है, उसके नीचे फिर एसबीयू के मैनेजर्स होते हैं, उसके नीचे फंक्शनल मैनेजर होते हैं, है ना। फंक्शनल मैनेजर में भी कुछ जनरल होते हैं, कुछ स्पेसिफिक होते हैं। आ रहा है या नहीं आ रहा? अभी सबकी बात करेंगे, अभी सबकी बात करेंगे। अभी सिर्फ एक ब्रॉड सेंस में पढ़ रहे हैं कि ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर का मतलब क्या है। तो उससे आपको यही सेंस समझ में आई कि ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए जो फिट हो रहा हो हमारी कंपनी की स्ट्रेटजी के हिसाब से और जो हमें फैसिलिटेट कर रहा हो उसके इम्प्लीमेंटेशन में। किसके इम्प्लीमेंटेशन में? कंपनी की स्ट्रेटजी के इम्प्लीमेंटेशन में। यानी ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर इस तरह का होना चाहिए जिसमें हमारी कंपनी का जो विजन है वो फिट हो जाए और वो फैसिलिटेट करे हमें जितनी भी हमने स्ट्रेटजी बनाई है उनको इम्प्लीमेंट करने के लिए। चलें, कह रहे हैं इनइफेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर मैच में result in rigidity and lead to unachievement of objective. अगर आपका ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर अच्छा नहीं होगा, इनइफेक्टिव होगा, तो उस केस में आप रिजिडिटी का शिकार हो जाओगे और उस केस में आप अचीव नहीं कर पाओगे अपने ऑब्जेक्टिव्स जो आपके विजन को मैच कर रहे होंगे। आ रहा है या नहीं आ रहा? ये बात समझ में आ रही है जो यहाँ लिखी हुई है? कह रहा है thus strategist leader seeks to develop an organization structure that matches strategy and is superior to the competition. This strategy structure match gives the competi-, competitive advantage to an organization. तो इससे पूरे को, इस पूरे क्रक्स, मतलब सारे पॉइंट से आपको एक क्रक्स मिल रहा है कि ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए जो हमारी स्ट्रेटजी को मैच कर रहा हो, जो हमारी कंपनी की स्ट्रेटजी विजन को मैच कर रहा हो और जिससे हमें इम्प्लीमेंटेशन में फैसिलिटेशन मिले, स्ट्रेटजी की इम्प्लीमेंटेशन में फैसिलिटेशन मिले कि हमारी जो, जो भी हमने स्ट्रेटजी बनाई है, बिजनेस लेवल स्ट्रेटजी हो, कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी हो, फंक्शनल लेवल स्ट्रेटजी हो, उसको इम्प्लीमेंट करने में हमें इजीनेस मिले, फायदा मिले। आ रहा है या नहीं आ रहा? चलें आइए। कह रहा है when a new strategy is implemented, an organization structure for the two major reason. कह रहा है structure decide how the operational objective and the policy are established to achieve the strategic objective. कह रहा है जब कोई हम एक नई स्ट्रेटेजी को इंप्लीमेंट करते हैं तो वहां पे ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर दो मेजर रीजन की वजह से जरूरी है कि वहां पे ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर होना जरूरी है अगर हम कोई स्ट्रेटेजी को लॉन्च कर रहे हैं। पहला रीजन क्या है? क्योंकि ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर जो होता है वो डिसाइड करता है how the operational objective and the policy are established to achieve the strategic objective. कह रहा है जो ऑपरेशनल लेवल कह रहा है ये जो हमारा स्ट्रक्चर है ना ऑर्गेनाइजेशन का, ये डिसाइड करेगा कि कैसे ऑपरेशनल ऑब्जेक्टिव को और पॉलिसी को हम इस्टेब्लिश करेंगे एक स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव में। Done, number one. Number two कहता है structure decide how the resources will be allocated to achieve the strategic objective. पहले मैं क्या बोला बताना, बोलो। हमारी जो, हाँ, स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव को कैसे हम ऑपरेशनली अचीव करेंगे, ये एक हमारा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर के स्टडी के बाद ही आपको समझ में आएगा कि कैसे हम इसे ऑपरेशनल लेवल पे लेके आएँगे, है ना। फॉर एग्जांपल जैसे जियो ने पहले फ्री करा, तो जियो ने ये देखा होगा ना कि किस किस रीजन में कैसे कैसे फ्री करेंगे और बाद में चार्जेस लगाने हैं तो किस तरीके से हम लगाएँगे। हाँ बोलो। हाँ, जैसे मैंने आपको एक उबर का एग्जांपल भी दिया था कि इसने स्पॉटिफाई के साथ टाई अप करा था, तो उसने अगर कोई प्रोडक्ट स्ट्रेटेजी लेके आया है कि हम क्या करेंगे, स्ट्रेटेजिक अलायंस बनाएँगे किसी के साथ, लेकिन कस्टमर तक कैसे पहुंचाएँगे उसे। तो आपने देखा होगा कभी-कभी आप गाड़ी में जाते हैं ना, तो उसके पीछे टंगा होता था एक बैनर टाइप का, वो बैनर टंगा रहता था और उस पर लिखा होता था कि फ्री में आप गाने सुन सकते हो, अगर आप उस दौरान गए होगे तो, बीच में हुआ था ऐसा। हाँ डन। तो वो एक तरह से ये हो गया कि ऑपरेशनल ऑर्गेनाइजेशनल अगर आपका स्ट्रक्चर जिस तरह का है, आप उस तरीके से सोचोगे कि इस स्ट्रेटेजी, कोई भी जो स्ट्रेटेजी हम लगा रहे हैं उसे हम कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, सही है। तो कह रहा है कि जो भी हम स्ट्रेटेजी बनाते हैं उसके जो ऑपरेशनल ऑब्जेक्टिव हैं, जो पॉलिसी हैं, वो इस्टेब्लिश करती हैं उसका स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव। डन, पहली चीज। और दूसरा कहता है कि कैसे हम रिसोर्सेज को एलोकेट करेंगे अचीव करने में अपने स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव को, ये डिपेंड करता है हमारे ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर पे। समझ में आया? मान लो हम सीए फर्म ही है, हमारे यहाँ कोई टीम ही नहीं है और दुनिया भर का हमारे पास काम आया हुआ है, हमने स्ट्रेटेजी भी बनाई हुई है, सारे ऑडिट प्लान तैयार हैं, लेकिन कोई स्ट्रक्चर नहीं बनाया हुआ कि ये सीनियर है, ये जूनियर है, इसके नीचे ये काम करेगा, इसकी टीम, टीम में ये बंदे हैं, इसकी टीम में ये बंदे हैं। तो वहाँ पे आप बताओ एलोकेश-, एलोकेशन करना बहुत मुश्किल नहीं है काम का, रिसोर्सेज का एलोकेशन करना बहुत मुश्किल नहीं है, अपने स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव को स्टैब्लिश करना बहुत मुश्किल नहीं है। तो ऑपरेशनली जितने भी स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव होते हैं, अगर उसे ऑपरेशनली स्टैब्लिश करना है, उसे उसके ऑपरेशन पे, अब इम्प्लीमेंटेशन पे अगर काम करना है, तो वहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सही है। तो आप सबसे पहले क्या बोलोगे, ऑपरेशनली ऑब्जेक्टिव और पॉलिसी को स्टैब्लिश करता है to achieve the strategic objective, और नंबर टू रिसोर्स को एलोकेट करने में काम आता है अगर हमारे पास एक स्ट्रक्चर बना हुआ हो तो। आ रहा है या नहीं आ रहा? आगे चलिए, कह रहा है there is no single optimal organisational structure for a given strategy, what is appropriate for the one organisation may not be appropriate for the another. तो ये एक सब्जेक्टिव इशू है। कह रहा है कि ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर सबके अलग-अलग होते हैं, जिस तरह का नेचर ऑफ बिजनेस आप करोगे उस तरह के नेचर ऑफ बिजनेस में आपको देखना होगा कि कौन सा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर आप पे बेस्ट सूटेड है, वो आप अप्लाई करोगे। अभी मैं पढ़ाऊँगा आपको बहुत सारे, तो ये वाला पॉइंट आपको तब समझ में आ जाएगा। डन। अभी पढ़ाऊँगा टाइप्स ऑफ Organizational structure, उसमें समझ में आ जाएगा। चले आइए, कह रहा है however the successful firm in a given industry tend to organize themselves in a similar way, in a similar way that, जैसे कि consumer good company tend to emulate the divisional structure by the product. अब ये इसकी बात नहीं कर रहे, अभी जब मैं टाइप पढ़ा दूँगा ना मेरे बच्चे, तभी आपको समझ में आएगा, है ना। तो अभी ऊपर आएँगे। डन। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दिया मैंने। अभी जब मैं टाइप पढ़ा दूँगा तो इन दोनों पॉइंट की हम बात कर लेंगे। क्लियर है? चलें आगे, आइए। आपको ब्रॉडली समझ में आ गया कि Organizational structure क्यों जरूरी है। हाँ, ऑपरेशनल लेवल पे स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए और नंबर टू रिसोर्सेज को एलोकेट करने के लिए। ये जनरल सेंस में बोला गया कि इसलिए Organizational structure किसी नई स्ट्रेटेजी के इंप्लीमेंटेशन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। आया, आगे चले, आइए। अब सुनना, कह रहा है अगर हम कोई नई स्ट्रेटेजी लेके आए, ये इन भाई साहब ने बोला है चैंडलर स्ट्रेटेजी, ये एक स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है, बहुत इजी है, मैं आपको समझा देता हूँ। मान लो, सुनना इधर देखना, अरे बच्चों प्लीज, क्या हुआ? अगर हमने कोई स्ट्रेटेजी नई लॉन्च करी, सुनना इधर प्लीज, हमने कोई स्ट्रेटेजी नई लॉन्च करी तो क्या हमेशा वो ठीक चलेगी? क्या नई स्ट्रेटेजी में नए चैलेंजेस नहीं आएँगे? आएँगे, तो स्ट्रेटेजिक प्रॉब्लम भी आएगी। पहले हम क्या करेंगे, नई स्ट्रेटेजी फॉर्म करेंगे, फिर उसे चलाने में न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम आएगी। उस प्रॉब्लम के लिए हम क्या करेंगे, ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्मेंस, उस प्रॉब्लम की वजह से जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन है उसकी परफॉर्मेंस डाउन जाएगी। बताओ ना, अरे हमने कोई नई स्ट्रेटेजी लॉन्च करी, डन, उसकी वजह से क्या होगा, नई प्रॉब्लम इमर्ज हो सकती है और उसकी वजह से जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन है उसकी परफॉर्मेंस ओवरऑल डाउन जा सकती है। जा सकती है, नहीं जा सकती है, आप बताओ, जा सकती है। फिर उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक न्यू Organizational structure स्टैब्लिश करना पड़ेगा। हो सकता है कि हम अपने Organizational structure को चेंज करें, हो सकता है रिस्ट्रक्चरिंग करें, बोलो करेंगे नहीं करेंगे? कि, किसमें होता था रिस्ट्रक्चरिंग? इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन मैंने बोला था, ये इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन होता है। क्या था वो पॉइंट? एक पॉइंट था वो, एक स्ट्रेटेजी थी ना वो, जहाँ पे हम चेंज करके देखते थे, रिट्रेंचमेंट स्ट्रेटेजी में था ना वो। अबे रिट्रेंचमेंट स्ट्रेटेजी में था ना, मर्जर एक्विजिशन से पहले, उसमें चार स्ट्रेटेजी पढ़ाई थी मैंने। हाँ छोड़ो, याद कर लेना। बोलो कौन कौन सी थी बताओ मेरे को, नाम बताओ, खोल के बता दो। लास्ट वाली नहीं बतानी, सबसे पहली पूछ रहा हूं मैं। बताओ, देख के बताओ क्या। हाँ तो नाम क्या था उस स्ट्रेटेजी का? हाँ हाँ आप सही बोल रहे हो, नाम बताओ, स्ट्रेटेजी का नाम था कुछ। एमएनए से भी पहले था वो, मर्जर एक्विजिशन से पहले था। देख के बताओ, देख के बताओ, देख के बताओ। तो ये मैंने आपको पढ़ाया था टर्न अराउंड स्ट्रेटेजी में कि हम क्या करेंगे अपने ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर को, यानी मैंने बोला था जो टर्न अराउंड स्ट्रेटेजी होती है वो बेसिकली इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन होता है। हम इंटरनली चीज़ें चेंज करके देखते हैं और उसका फिर इफेक्ट देखते हैं कि क्या पता चीज़ें काम करने लग जाए। देखना, तो इसमें क्या बोला, परफॉर्मेंस डिक्लाइन होगी, फिर हम न्यू ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर स्टैब्लिश करेंगे और उसके बाद ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्मेंस इंप्रूव हो जाएगी। तो ये इसने एक फ्लो चार्ट बताया, इसका स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप बताया है नई स्ट्रेटेजी का ऑर्गेनाइजेशन के साथ, नई स्ट्रेटेजी का ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर के साथ। पढ़ा, पढ़ा दूं, समझ में आ गया? सीधा सीधा आप बस ऐसे समझो, कोई हम नई स्ट्रेटेजी लेके आएंगे तो उसके साथ चैलेंजेस भी आएंगे, प्रॉब्लम भी आएगी। उस प्रॉब्लम की वजह से हमारी जो परफॉर्मेंस है वो डाउन जाएगी। तो उसके, उस केस में हमें क्या करना पड़ेगा, अपना ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर को चेंज करना पड़ेगा और नया ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर एस्टैब्लिश करना पड़ेगा, जिसकी वजह से हमारी परफॉर्मेंस इंप्रूव हो जाएगी। खत्म। आया नहीं आया? देखो कह रहा है according to the Chandler, change in the corporate strategy lead to change in the organization structure. Structure should be designed, redesigned to facilitate the strategy implementation. Thus the organizational structure follow the strategy and the Chandler's strategy structure relationship depicted below. ये आपके स्टडी मैट से सेम एज इट इज है, ये समझा दिया मैंने, दोबारा से नहीं पढ़ रहा मैं, है ना। शुड स्ट्रक्चर कह रहा है should structure be change in response to each change in the environment. क्या हर बार आप स्ट्रक्चर चेंज करते रहोगे जैसे जैसे एनवायरनमेंट में चेंज होगा? आप देखोगे अगर आपकी परफॉर्मेंस, ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्मेंस के ऊपर अगर फर्क पड़ रहा होगा तो आप इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन करके ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर को अगर चेंज करके उसे ठीक कर सकते हो तो कर दोगे। आया या नहीं आया? चलें, हाँ हाँ हाँ, बोलो बोलो बोलो। अब आ रहा है सिम्टम्स, कह रहा है symptoms of ineffective organisational structure. आप बताओ क्या होगा? बहुत सारे लेवल बना दिए हमने, कह रहा है हमने बहुत सारे लेवल बना दिए मैनेजमेंट के। आपको कुछ काम करना होता है, अपने ऊपर वाले से पूछो, उससे ऊपर वाले से पूछो, उससे भी ऊपर वाले से अप्रूवल आएगी, तब जाके वो काम होगा। लेंदी बना दिया, प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम कुछ भी हो सकती है। ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में बहुत सारी प्रॉब्लम होती है यार, बायसनेस भी एक प्रॉब्लम है, है ना, और नई चीजों का अडॉप्ट ना करना भी एक प्रॉब्लम है। देखो कह रहा है बहुत सारे हमने क्या बना दिए, too many level of management बना दिए। कह रहा है symptoms of ineffective organisational structure include too many level of management. तो इतने सारे लेवल भी मैंने बनाने, बस तीन लेवल में आप बना लो, वो ज़्यादा बढ़िया है। अभी हम टाइप्स देखेंगे, उसमें अलग अलग चीज़ें हैं। आइए, कह रहा है too many meetings attended by the too many people, बहुत सारी मीटिंग बहुत सारे लोगों को अलग अलग करनी पड़ रही है। कह रहा है too much attention being directed towards the solving inter departmental conflict. अगर आपका ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर आप तैयार करोगे तो अलग अलग डिपार्टमेंट होंगे और डिपार्टमेंट में आप, आपस में भी कंफ्लिक्ट हो सकता है। आप देखते होंगे वो बोलता है ये परचेज वालों का मुद्दा है, ये प्रोक्योरमेंट वालों का मुद्दा है, है ना, ये सेल्स वालों का मुद्दा है, हम नहीं देखेंगे इसको, डन। तो वहाँ पे इंटर डिपार्टमेंट कंफ्लिक्ट हो सकते हैं। कह रहा है too large a span of control, अगर आपने इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बना दिया कि आप कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे, इतने सारे एम्प्लॉय रख लिए, इतने सारे बंदे रख लिए, आप कंट्रोल नहीं कर, कर पा रहे और आपने फैला दिया, तो वो एक गुड ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर नहीं कहलाएगा। कह रहा है टू मैनी अनअचीव्ड ऑब्जेक्टिव, आपके बहुत सारे अन, अनअचीव्ड ऑब्जेक्टिव हैं, यानी आपने टारगेट लिए थे लेकिन आप उस ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के साथ वो टारगेट अचीव नहीं कर पा रहे हो, डन। तो उसको बोलेंगे कि वो कैसा इनइफेक्टिव ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है। समझ में आया? बोलो बोलो, इनइफेक्टिव की क्या पहचान है? बहुत सारे लेवल बना दिए, बहुत सारी मीटिंग बहुत सारे लोगों को करनी पड़ रही है, इंटर डिपार्टमेंट कॉन्फ्लिक्ट आ रहे हैं, बहुत बड़ा कर दिया कि कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा है, और बहुत सारे आपके अनअचीव्ड ऑब्जेक्टिव हैं जिसकी वजह से आपने ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बनाया था वो अचीव ही नहीं कर पा रहे हो आप, डन। तो आप बोल दोगे, कंक्लूड कर दोगे कि जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है इनइफेक्टिव है। आ रहा है या नहीं आ रहा? चले आइए, है ना, आइए अब क्या है टाइप्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर। एक सांस में बता दूं फिर रीड मार ले। हाँ सुनिएगा, मैं बता देता हूं पहले आपको। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है बेटा आवर ग्लास। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट है वो एस मैट्रिक्स है, उसके बाद नेटवर्क है, उसके बाद एसबीयू है। ये जो ऊपर बचपन में आपने पढ़े थे ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो सबसे पहले वही पढ़ लूं या पहले इजी वाले पढ़ा दूं? बोलो, पहले यही बात करते हैं आवर ग्लास वाले की। आ जाओ, कहाँ पे आवर ग्लास?
अरे नहीं, बढ़िया चीज शुरू में पढ़ लेते हैं, वो इजी है बहुत। अच्छा वापस ना आऊं? ओह वाह, कह रहे सर नीचे जा रहे हो नीचे ही रह जाना, वापस मुड़ के ना आना। आवर ग्लास देख लो, बहुत ईजी है ये। ये बेल बॉटम पैंट की लग, तरह लग रहा है मेरे को ना, ऐसे बेल बॉटम पैंट होती है। अरे इधर से एक, एक, एक पैर अगर उसका चेक करो तो आप ऐसे ऊपर से मोटा होता है, नीचे से भी मोटा होता है, बीच में से पतला होता है, है ना। अब सुनना, एक पैर की बात करूँ तो मैं, ये मैं बस इसलिए बोल रहा हूँ आपको याद हो जाए, ठीक। हाँ डमरू है, डमरू भोलेनाथ का, पढ़ लें आप। सुनना, ये बो-, ये बोलता है जो टॉप लेवल है वहां पे हमें ज्यादा लोगों की जरूरत है, और जो बॉटम वाला लेवल है यानी सबसे नीचे वाला जो लेवल है वहां पे भी हमें ज्यादा लोगों की जरूरत है। लेकिन धीरे-धीरे जैसे-जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, ये जो मिडिल लेवल वाला काम है ना, ये कम होता जा रहा है। ये एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है जो बोलता है कि टॉप मैनेजमेंट की जरूरत है और बोलो बॉटम लेवल वाले बंदों की जरूरत है ज्यादा, लेकिन मिडल वालों की इतनी ज्यादा जरूरत नहीं है, क्योंकि हमने उन सबका काम IT से करवा लिया, उन सबका काम IT से करवा लिया। मैं आपको एक बिल्कुल करंट एग्जांपल बताता हूं इसका, दिल्ली मेट्रो। आप एज-, आप जरा थोड़ा पास्ट में जाके देखो, जब आप टोकन की लाइन में लगते थे और कितने सारे काउंटर खड़े रहते थे, खुले रहते थे, सारे counter open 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 रहते थे और सब पे लंबी लंबी लाइनें लगती थी। लेकिन धीरे धीरे जो दिल्ली मेट्रो है उसने टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करके वो सारा सिंक्रोनाइज कर दिया काम। आज अगर आप जाओ, एक भी काउंटर खुला नहीं होता, वहाँ मशीन लगी होती है, आप वहाँ पे सेलेक्ट करो, बारकोड से पेमेंट करो और आपकी चिट्ठी नीचे आ जाती है। चिट्ठी आती है एक नीचे बारकोड वाली, और उस बारकोड को आप लेजर पे दिखाओ तो गेट खुल जाता है। पहले ऐसा होता था? पहले क्या था? टोकन सिस्टम, टोकन वो भी खरीदते थे आप, और वहाँ बहुत सारे एम्प्लॉय लगे होते थे। वो कहाँ गए सर? छूमंतर हो गए। क्यों हो गए? क्योंकि ये बोलता है आवर ग्लास स्ट्रेटजी कि टेक्नोलॉजी पे काम करा और हमने, हमें जरूरत ही नहीं है मिडल वाले लोगों की, टॉप लेवल की जरूरत है, स्ट्रेटेजी बनेगी नहीं, नहीं, बॉटम की जरूरत है, सफाई रोज होगी। बॉटम समझ रहे हो आप, जो बिल्कुल नीचे वाले लोग हैं, जो नी-, नीचे वाले मैनेजर्स वगैरह हैं, उनकी ज़रूरत हमें रहेगी, क्योंकि वो काम ज़रूरी है और उसको आप पूरा IT इनेबल नहीं बना सकते, वहाँ भी लिमिटेशन है, हो सकता है फ्यूचर में वो भी हो जाए और नई स्ट्रेटेजी आ जाए। सही है। तो अभी क्या बोल रहा है ये, कह रहा है मिडल लेवल की जरूरत नहीं होती इस, इस वाले स्ट्रक्चर में, तो ये स्ट्रक्चर ऐसी जगह काम करेगा। बोलो, अरे आप ये देख लो ना, जोमैटो को, स्विगी को, कोई है बीच में? सीधा टॉप लेवल है और बॉटम लेवल बॉटम लेवल कौन? जो डिलीवरी मैन पहुँचा रहे हैं। टॉप लेवल कौन? जो वहाँ स्ट्रेटेजी बना रहे हैं बैठ के, बीच में कोई है ही नहीं। गेम सेट है, आ रहा है या नहीं आ रहा? लेकिन आप बताओ, अगर बीइंग ए एम्प्लॉय आप ये ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर देख रहे हो तो आप इसमें इनसिक्योर रहोगे या सिक्योर रहोगे? इनसिक्योर रहोगे। पूछो क्यों? जो बॉटम वाला बंदा है धीरे धीरे एक्सपीरियंस होके मिडल में जाएगा, मिडल के बाद फायर हो जाएगा। टॉप तक तो वो पहुँच नहीं सकता, टॉप में तो लिमिटेड लोग रहते हैं। जो नीचे से अगर आया है उसे तो प्रमोशन यहाँ दिखेगा ही नहीं, नीचे वाला बंदा नीचे रह जाएगा, मिडल वाले बंदे लिमिटेड चाहिए तो वहाँ पे फायर होते रहेंगे बंदे। आ रहा है या नहीं आ रहा? आप ये सोचो ना कितने सारे एग्जीक्यूटिव होंगे मेट्रो के जो अब नहीं है, कहाँ गए वो? फायर करा होगा उन्हें। आ रहा है या नहीं आ रहा? जो जिनके पास अच्छी स्किल, अच्छा नॉलेज होगा वो कहीं अच्छी जगह हो गए होंगे, है ना? हो सकता है कि उसी में वो टॉप लेवल में शामिल हो रहे हों। समझ में आई है स्ट्रेटेजी आपको? तो इसकी लिमिटेशन भी आपको थोड़ी थोड़ी समझ में आ रही है कि ज़्यादा IT enable हो जाएँगे तो भैया एम्प्लॉयमेंट नहीं रहेगा और एम्प्लॉय के अंदर इनसिक्योरिटी रहेगी कि भैया मेरे को निकाला जा सकता है। आ रहा है या नहीं आ रहा? पढ़ा दूं आप? समझ में आया गेम? गेम समझ में आया? बेल बॉटम पैंट वाला इजी है बहुत, है ना? तो बोल रहा है यहाँ पे ज़्यादा लोगों की ज़रूरत है, यहाँ पे ज़्यादा लोगों की ज़रूरत है, यहाँ पे कंपेरेटिवली कम लोगों की ज़रूरत है। इसको इससे मैच मत करना, ये सेम नहीं है। आप कहीं बोलो कि जितने यहाँ चाहिए उतने ही वहाँ चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। बस ये डायग्राम दिखाया है कि वहाँ पे ज़्यादा लोगों की ज़रूरत है और यहाँ पे ज़्यादा लोगों की जरूरत है। आ रहा है या नहीं आ रहा? लेकिन बॉटम और टॉप में तो यही कम होंगे ना, ये हमेशा बहुत ज़्यादा होंगे। डिलीवरी मैन बहुत सारे होंगे ना, आ रहा है? या जितने डिलीवरी मैन उतने ही टॉप लेवल पे बंदा चाहिए, एक बंदा एक डिलीवरी मैन को संभालेगा। ऐसा तो कुछ गेम समझ नहीं आ रहा ना आपको। आ जाओ पढ़े, आइए, बहुत इजी है। कह रहा है hourglass structure consist of the three layer with the narrow and constricted middle layer. It has the short और the narrow middle management layer. कह रहा है in recent year IT has significantly altered the functioning of the organization. It link top and the bottom level management, thus taking away many tasks that were earlier performed by the middle manager. बताओ मेट्रो का एग्जांपल सही था? हाँ बिल्कुल सूट कर रहा है यहाँ पे। कह रहा है a shrunken, a shrunken middle layer coordinates drives lower level activity. Earlier the traditional middle level manager were often specialist. However, in the hourglass structure they are generalist and who handle the variety of tasks. सुनना, जो बहुत सारे पहले क्या होता था, जो मिडल लेवल था वो भी स्पेशलिस्ट हम रखते थे, लेकिन अब हमने IT enable कर दिया, सारा काम हमारा इंफॉर्मेशन सिस्टम करके दे रहा है, टेक्नोलॉजी करके दे रही है। तो हमने जो उनका काम था वो बहुत ज़्यादा जर्नलाइज कर दिया, कुछ लोगों को तो फायर ही कर दिया और कुछ बचे उनको जनरल मैनेजर बना दिया। उनको बोला कि तुम्हें इन्हें ये संभालने की जरूरत नहीं है, ये IT देख रहा है, अब तुम सफाई वफाई का देख लो कुछ। जनरल मैनेजर मतलब जो मर्जी काम कराएँगे अब तुमसे।
जो तुम्हारा स्पेशलाइज वर्क था वो हमने IT पे इनेबल कर दिया। तो ये की पॉइंट्स हैं जो जितने भी यहाँ पे लिखे हैं, इनमें से एक भी आप स्किप नहीं कर सकते। जब आप आवर ग्लास स्ट्रक्चर के बारे में बात करोगे, आपसे पूछेगा आवर ग्लास स्ट्रक्चर क्या होता है और कब किस सिनारियो में ये लगाना चाहिए, क्या इसकी एडवांटेज है, क्या इसकी डिसएडवांटेज है। क्लियर है नहीं है? बोलो। हाँ बोलो। ये बात समझ में आई कि मिडिल लेवल पहले स्पेशलिस्ट होते थे, अब जनरलिस्ट कर दिया उन्हें हमें। क्यों? क्योंकि उनका टास्क रहा ही नहीं, तो उन्हें जनरल मैनेजर बना दिया, भैया तू कभी सफाई करा लियो, कभी चेक लिए हो, कभी कलेक्शन देख लियो, कभी अकाउंट पेबल देख लियो, कभी एंट्री देख लियो, कभी एग्जिट देख लियो, जो मर्जी काम कराएँगे आपसे। समझ में आ रहा है? आइए एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज देख लो, बहुत ईजी है। एडवांटेज क्या है बताओ, बोलो। रिड्यूस हो जाएगी cost due to reduction of the middle level management. पहले कॉस्ट टू दी कंपनी बहुत ज़्यादा पड़ रही थी ना यार, बहुत सारे एम्प्लॉय थे, पैसा देना पड़ता था। अब क्या हो रहा है, एम्प्लॉय हट गए, टेक्नोलॉजी एक बार पैसा लगा, सेट हो गया मामला, है ना। कह रहा है enhance the responsiveness by simplifying the decision making, response बढ़ गया। आज आप देखो ना, आप भीड़ ही नहीं होती मेट्रो में आज तो होती है, पहले कितनी भीड़ रहती थी, यानी उतना रिस्पॉन्स नहीं मिलता था, मतलब उतनी रिस्पॉन्सिवनेस से काम नहीं हो रहा था। आगे आइए, कह रहे decision making authority is close to the source of the information so it's faster. अब बीच में से एक लेयर ही हट गई तो डिसीजन मेकिंग फास्टर हो गई, सीधा आप टॉप मैनेजमेंट के पास कोई भी दिक्कत जाती है वो स्ट्रेटेजी बनाते हैं, सेट कर देते हैं। आया या नहीं आया? पक्का? क्या क्या फायदे हैं बताना तीनों। रिड्यूस कॉस्ट, एनहांस रिस्पॉन्सिवनेस और थर्ड में एक लेयर खत्म हो गई तो सीधा जो सोर्स है, सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन वो क्लोज हो गया किससे, डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी से, तो इसलिए फास्ट डिसीजन ले लिया जा सकता है। डिसएडवांटेज देख लो, since the size of the middle management is reduce, promotion opportunity खत्म हो गई, सही है। अब जो लोअर है वो लोअर में ही पड़ा रहेगा, प्रमोशन खत्म। कह रहा है for the lower level manager is also reduce, lower employee morale at the lower level due to monotony, सही है। अब उसकी वजह से वो लोअर में ही रहेगा और उसका एक तरह से मोटिवेशन भी खत्म हो गया काम करने का, उसे पता है कि मैं यहीं रहूँगा। आ रहा है या नहीं आ रहा? आवर ग्लास समझ में आया? बोलो बोलो। हाँ नहीं सर नहीं आया। आया नहीं? पक्का? हाँ बोलो यार। आइए नेक्स्ट पढ़े, पहले नेटवर्क पढ़ा दूं। नेटवर्क कहाँ है? ये जा जाओ नेटवर्क।
सुनना, इस डायग्राम से नहीं पढ़ा रहा, सर फट जाएगा मेरा। आ जाओ, कौन सी स्ट्रेटजी पढ़ा रहा हूँ, कौन सा स्ट्रक्चर पढ़ा रहा हूँ अब? आवर ग्लास समझ में आया पक्का? हाँ, ग्लास था वो, ऐसा करके ग्लास था। आइए अब क्या पढ़ा रहा हूं मैं, प्लीज इधर बच्चों चालू करें। आइए अब पढ़ा रहा हूं नेटवर्क स्ट्रक्चर। मेरे को बताना इसमें क्या गेम होती है। हमने एक ऑफिस खोल लिया दिल्ली में, एक ऑफिस खोल लिया मुंबई में, एक खोल लिया कहां पे, चेन्नई में, और एक और बताओ, जरूरी नहीं है कि यहीं खोलें, एक खोल लिया यूपी में भी। पांच ऑफिसेस खोल लिए, हो सकता है और सारी Branches हों हमारी, हर जगह हमारा काम चल रहा है। तो कुछ टीम मेंबर यहाँ पे होंगे, हाँ, कुछ टीम मेंबर यहाँ होंगे, कुछ टीम मेंबर यहाँ होंगे, कुछ यहाँ होंगे, कुछ यहाँ होंगे। डन, समझ में आ रहा है ये गेम आपको? डन। अब यहाँ पे जो टीम मेंबर है, मान लो ये वाला बंदा सेल्स में एक्सपर्टीज है, ये वाला बंदा किसमें एक्सपर्टीज है इसका, सेल्स में या मार्केटिंग बोल लूं, इसका ये मास्टर है। डन। और मेरी यहाँ की जो दिल्ली की सेल है बढ़ नहीं पा रही, तो मैं क्या करूंगा, इस बंदे को बोल दूंगा भाई तू कुछ दिन के लिए यहाँ आ जा, इसको बोल दूंगा भाई तू कुछ दिन के लिए यहाँ आ जा, दो महीने यहाँ काम कर, यहाँ की सेल बढ़ा दे, फिर चला जाइयो। समझ में आया? तो नेटवर्क स्ट्रक्चर बेसिकली कोई स्ट्रक्चर नहीं है, इसमें हमारे अलग-अलग टीम अलग-अलग जगह काम कर रही है, जैसी जैसी जरूरत जहाँ पे पड़ती है हम वहाँ पे एक टेम्परेरी स्ट्रक्चर बना देते हैं और वहाँ पे काम करते हैं। स्ट्रेटेजिक बेनिफिट निकालने के बाद वहाँ से वो बंदा वापस अपनी जगह पे चला जाता है। समझ में आया? पहली चीज। दूसरी चीज, ऐसा भी हो सकता है कि हमें ये लग रहा हो कि इसे यहाँ से बुलाएंगे, ये फिजिएबल नहीं है, हम किसी बाहर वाले बंदे से ये वाला काम आउटसोर्स कर देते हैं और बाहर किसी ऑर्गेनाइजेशन की या किसी फर्म की सर्विस ले लेते हैं, वो हमारे लिए सेल बढ़ा के दे देगी। डन, समझ में आ रहा है? तो ये भी जरूरी नहीं है कि हमारे ऑन बोर्ड हो वो बंदा, हम ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर ये कॉस्ट इफेक्टिव ना हो, ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे सेल बढ़ाने की जरूरत भी पड़ रही है उसी टाइम और यहाँ पे भी सेल बढ़ानी है, तो हम क्या करेंगे, दिल्ली में किसी फर्म को आउटसोर्स कर देंगे काम कि आप हमारे लिए मार्केटिंग का काम करोगे, हमें यहाँ की सेल बढ़ानी है। डन। तो नेटवर्क स्ट्रक्चर इस तरह से काम करता है। वो बोलता है कि जो जो बंदा हमारे पास स्पेशलाइज है हम उसे अपनी सारी Branches में यूज करेंगे, हम उसे एक Branches तक रिजेक्ट नहीं करेंगे। जहां पे हमें जिस काम को ग्रो करना है, जिस तरह की हम स्ट्रेटेजी इंप्लीमेंट कर रहे हैं, वहां के लिए एक टेम्परेरी स्ट्रक्चर बनाएंगे। हर टीम में हर जो हमारी पूरे एम्प्लॉई हैं उनमें से हम पिक करेंगे बंदों को और उनका एक नया ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बना के हम काम करा लेंगे। आया या नहीं आया?
बोलो। एवेंजर में भी तो ऐसे ही होता है, एवेंजर में भी तो ऐसे ही होता है, उन्हें लड़ना होता है, धरती को बचाना होता है, वो दूसरे के पास जाते हैं, उसको मनाते हैं, फिर दूसरे होते थे उनके टीममेट ही हैं। तो ऐसे ही ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, नेटवर्क स्ट्रक्चर है सेम। क्या होता है कि हमारी अलग-अलग जगह काम चल रहे हैं, अलग-अलग जगह हमारी अलग-अलग टीम है, तो हम उस टीम को कहीं पे भी बुला के यूज़ कर सकते हैं। जब पर्पस खत्म हो जाएगा तो वो वापस अपने डेजिग्नेशन पे पहुँच जाएगा। इसमें हम आउटसोर्सिंग भी कर सकते हैं। आ रहा है या नहीं आ रहा? पढ़ा दूं आप? हाँ बोलो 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 बोलो। आइए, कह रहे हैं network structure is example of non structure. देख लो, कह रहे हैं ये कोई स्ट्रक्चर ही नहीं है भैया। देखो लग रहा है कोई स्ट्रक्चर मेरे वाले डायग्राम से? कुछ भी नहीं है। जहां पे जैसी जरूरत पड़ रही है हम वहां पे वैसा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बना दे रहे हैं टेम्परेरी। चले आइए, तो इसको क्या बोला है, ध्यान रखना ये सब पॉइंट्स बेटा, ये सब कीवर्ड्स याद रखना। क्या कह रहा है, network structure is example of non structure due to elimination of in house business function. कह रहा है it is a series of independent business link together by the common information system and the headquarter. कह रहा है it is a radical structure why the where many activity are outsource. Outsource भी करेंगे, बात हुई थी। कह रहा है it is also known as a virtual organisation. इसको क्या बोला हमने, एक वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन सिस्टम बोल दिया, क्योंकि कोई हमने सिस्टम बनाया नहीं है, जहां पे जैसी जरूरत पड़ती है वहां पे वैसे टीममेट को हम बुलाते हैं और एक नया ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बना देते हैं। तो एक तरह से हमारे लिए चीजें क्लाउड पे रखी हैं, तो इसको वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर का नाम भी दिया गया। दो स्ट्रक्चर का नाम दिया, एक तो नॉन स्ट्रक्चर और एक वर्चुअल, याद रखिएगा। चलें आगे, कह रहा है this structure is most useful when the environment is uncertain, unstable and is expected to remain so. हमें पता नहीं आगे क्या होने वाला है, तो भैया हम क्यों फिक्स करें, हम क्यों फिक्स करें एक जगह के लिए ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर? इसलिए जहां पे एनवायरनमेंट हमें अनसर्टेन लगता है, अनस्टेबल लगता है, वहां पे ये वाला स्ट्रक्चर ज्यादा यूजफुल है। हालांकि आप बोल सकते हो हर जगह यूजफुल है, ये ज्यादा बेटर है। क्यों? आप अपनी स्ट्रेटजी के हिसाब से ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर को मॉडिफाई कर दे रहे हो, फ्लेक्सिबल है। आ रहा है या नहीं आ रहा? आगे आइए, कह रहा है basically the organisation is only a shell with the small headquarter acting as a broker and the connected to the com-, completely owned businesses, partially owned businesses and the other independent companies. अब देखो ये थोड़ा-थोड़ा आपको समझ में आएगा। यहाँ पे जो हेडक्वार्टर है वो एक तरह से ब्रोकर की तरह काम कर रहा है। यहाँ पे अगर बंदों की जरूरत है यहाँ भेज देगा, अकाउंटिंग में जरूरत है यहाँ भेज देगा, सप्लायर में जरूरत है यहाँ भेज देगा, मैन्युफैक्चरिंग में जरूरत है यहाँ भेज देगा, कस्टमर सपोर्ट में जरूरत है यहाँ भेज देगा, और डिस्ट्रीब्यूटर में अगर जरूरत है तो यहाँ भेज देगा। समझ में आया? बोलो बोलो। नहीं सर कुछ समझ नहीं आया। एडवांटेज बताओ इसकी।
भैया एक एडवांटेज तो मैंने बता दी थी, फ्लेक्सिबल है। और बताओ। हाँ, अनस्टेबल, जब हमारी फर्म अनस्टेबल सिनेरियो में है तब यूजफुल है। नए लोग आपको हायर नहीं करने पड़ेंगे, आपको वो दोबारा ग्लिंचेस नहीं आएँगे। एक ही जगह आपने अलग-अलग जगह बंदे अपॉइंट करे हैं, वो आपस में सिंक्रोनाइज वे में काम कर रहे हैं, है ना। देखो, allow a company to concentrate on its own competencies and outsourcing of other function to the expert in their field. तो ये भी कह सकते हैं कि हम एक्सपर्ट का व्यू ले रहे होते हैं यहाँ पे। एक बंदा एक चीज में एक्सपर्ट है ना, वही सारी सारी जगह जा रहा है और वो अपनी एक्सपर्टीज दे रहा है वहाँ पे जाके। हमारा ही बंदा हो या आउटसोर्स का बंदा हो, लेकिन यहाँ पे जो व्यू लिया जा रहा है कैसा लिया जा रहा है, एक्सपर्टीज व्यू। आ रहा है या नहीं आ रहा? नहीं सर, कुछ नहीं आ रहा। It provide more flexibility, adaptability to meet और face the rapid changes in the technology and the taste and preferences. सही है, तो फ्लेक्सिबल है तो आप जो डायनेमिक इन्वायरमेंट में अच्छे से सर्वाइव सस्टेन कर पाओगे अपनी स्ट्रेटजी को। कह रहा है most useful when the environment of the firm is unstable. सही है, ये बुक ने बोला है, लेकिन स्टेबल में भी लगा सकते हैं। डन, लेकिन आपको याद रखना है। समझ में आया? आगे आइए, डिसएडवांटेज देख लो। डिसएडवांटेज क्या है, बोलो बोलो। कह रहा है availability of numerous partners can be source of trouble. सही है, तो सबको आपने सेम तवज्जो दिया हुआ है, जो भी मतलब कोई बंदा एक फील्ड में एक्सपर्टीज है तो उस ईगो क्लासेस हो सकते हैं, कहने का मतलब है। डन। आगे कह रहा है आउटसोर्सिंग ऑफ द फंक्शन में keep the firm away from the discovering any synergy. यहाँ पे सीधा सीधा बोल दिया कि भैया अगर आपका बंदा खाली नहीं है ना, आउटसोर्स कर लो। ये नहीं बोल रहा कि आप कोई नई ऑर्गेनाइजेशन के साथ टाई अप करो, आप जुड़ जाओ, है ना, ऐसे नहीं बोल रहा। वो कह रहा है काम कराओ फिर भेज दो उसे, या एक स्पेसिफिक टास्क के लिए रख लो। मान लो हमारा लीगल कंप्लायंसेस बहुत रहती है, हमारा बिजनेस ऐसा है, तो भैया एक एडवोकेट के साथ टाई अप कर लो, वो सारे केसेस देखेगा। बैंक करता है ऐसा? करता है नहीं करता बैंक? बताओ। बैंक के पैनल पे एडवोकेट होते हैं, वो उनका लीगल मैटर देखते हैं जो लोन वोन लोग चुका नहीं पाते। तो आगे आइए, कह रहा है the firm over specialize in only few function, there is a risk of choosing the wrong function and thus becoming the non competitive. कह रहा है एक जो फर्म है वो हर चीज में स्पेशलाइज नहीं हो सकती, तो इस केस में ऐसा हो सकता है कि आप गलत फंक्शन चूज कर लो, आप जिसको एक्सपर्ट मान रहे हो हो सकता है वो एक्सपर्ट ना हो, है ना। कह रहे हैं लो एम्प्लॉय मॉरल, और यहाँ पे एम्प्लॉय का मॉरल भी लो होता है, कभी यहाँ कभी वहाँ, उसको एक स्टेबिलिटी नहीं मिलती, प्रमोशन नहीं मिलता, वो जो सेम काम है वही सेम काम हर जगह जाके करता है, करता है। आ रहा है?
नेटवर्क समझ में आया? चले लिख दोगे एडवांटेज डिसएडवांटेज। अगर केस स्टडी बना के दी जाएगी, आपको ये बोला जाएगा कि एक अनस्टेबल एनवायरनमेंट है, वहाँ पे कैसा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर आप सजेस्ट करोगे तो बता दोगे नेटवर्क, उसके फिर बेनिफिट भी बता दोगे कि क्यों आपने वो सजेस्ट करा है, हो जाएगा। चलें आगे, आइए। नेटवर्क के बाद मैं पढ़ाने वाला हूँ आपको, नेटवर्क पढ़ा दिया, इसके बाद मैं पढ़ाने वाला था आपको मैट्रिक्स स्ट्रक्चर। मैट्रिक्स स्ट्रक्चर मैं पढ़ाने वाला हूं अब आपको। कौन सा? मैट्रिक्स। मैट्रिक्स कैसा होता है? रो कॉलम होते हैं उसमें, बहुत इजी है। आइए पढ़ाऊं, सुनिएगा बेटा, ये बहुत इजी है सीए फर्म से पढ़ाना। मान लो आपकी सीए फर्म है और वहां पे पार्टनर एक, आप तीन पार्टनर हो, कौन कौन? अंजलि, देख लो यार, रसिका, कशिश, तीन पार्टनर है, तीनों की सीए फर्म है। कौन कौन? अंजलि, रसिका, कशिश। मैंने बीच में रसिका को रखा है, सही है। आइए, क्योंकि थोड़ी दमदार बच्ची है ना, दोनों तरफ से प्रेशर को हैंडल कर सकती है। आ जाओ, छोड़ो इन सब बातों को, छोड़ो, पढ़ाई पे ध्यान दे लेते हैं, है ना। आइए, तो तीन पार्टनर है, तीन पार्टनर है, सुनिएगा ध्यान से, तीन पार्टनर है। अब ये जो तीन पार्टनर है, अगर हमारा, आप ये एज्यूम करो कि आप बिग फोर हो, आप कौन हो? बिग फोर हो, बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हो, आपकी जो सीए फर्म है इंडिया में भी चल रही है और ग्लोबल, ग्लोबल लेवल पे भी चल रही है, इंटरनेशनल लेवल पे भी चल रही है, आप बाहर भी सर्विस दे रहे हो, इंडिया में भी सर्विस दे रहे हो। तो मेरे को बताओ, क्या हर एक एम्प्लॉय आपसे मिल पाएगा? और हर, हर एक एम्प्लॉय मिल पाएगा? नहीं। क्यों? आप अपने फंक्शन के लिए नीचे मैनेजर हायर करोगे, ये अपने फंक्शन के लिए नीचे मैनेजर हायर करेगी, ये दीदी अपने फंक्शन के लिए नीचे मैनेजर हायर करेगी, बोलो। या पार्टनर लेवल पे तो आप तीन ही हो, ऑनरशिप किसके पास है? आप तीनों के पास। जो फर्म चला रहा है वो आप तीनों चला रहे हो, लेकिन आप अलग-अलग ऑपरेशन के लिए अलग-अलग मैनेजर यहाँ पे रख दोगे। किसी को बोलोगे तू भाई सेल्स टैक्स का देखेगा, किसी को बोलोगे भाई तू डीटी का देखेगा, किसी को बोलोगे भाई तू आईडीटी का देखेगा, है ना। अब मैडम मान लो ये वाली मैडम ऑडिट का काम देखती है, तो ये बोलेगी कोई इंटरनल ऑडिट देखेगा, कोई स्टैट ऑडिट देखेगा, है ना, कोई स्पेशलाइज ऑडिट देखेगा, कोई टैक्स ऑडिट देखेगा। मान लो ये दीदी लिटिगेशन में है, दीदी बोलेगी तू सेल टैक्स के केसेस देखेगा, कोई बोलेगा डीटी के केसेस देखेगा, कोई बोलेगा तू एडवांस रूलिंग में जाएगा, है ना। तो ये अलग-अलग मैनेजर रख देंगी दीदी। समझ में आ रहा है? हाँ, क्लियर है। तो ये एक तरह का मैट्रिक्स फॉर्म कर रहा है कि आप ऐसे हॉरिजॉन्टली भी डिवाइडेड हो और आप वर्टिकली भी डिवाइडेड हो। अब इसके नीचे भी एम्प्लॉय होंगे, इनके ट्रेनी वगैरह जो होते हैं, आर्टिकल वगैरह होंगे, पेड स्टाफ होंगे, होगा नहीं होगा? इसके नीचे भी स्टाफ होंगे, हर जगह स्टाफ होंगे। आप एज्यूम करो बिग फोर हो आप, समझ में आ रहा है आपको? अब मान लो एक नया सेगमेंट आप खोलना चाह रहे हो, आप एक और मैनेजमेंट कंसल्टेंसी का काम करना चाह रहे हो, आप तीनों ने मीटिंग करी, आपने बोला यार एक काम और करते हैं, डन, मैनेजमेंट कंसल्टेंसी का काम करते हैं, ऑडिट वॉडिट जो हमारा ट्रेडिशनल काम है वो तो कर ही रहे हैं। तो आप क्या बोलोगे कि इस काम को अंजलि और कशिश मिलके देख लेंगे और यहाँ पे और ज़्यादा मैनेजर हायर कर देंगे, और मैनेजर हायर कर देंगे और वो नीचे अपने एम्प्लॉय हायर करके ये काम कर लेंगे। तो ये जो हमने एक ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर तैयार करा, इसको क्या बोलेंगे? मैट्रिक्स स्ट्रक्चर। क्या बोलेंगे? मैट्रिक्स स्ट्रक्चर। समझ में आ रहा है? तो सुनना, ये कैसे, कब कब फायदेमंद होगा? जहां पे आप वैरायटी ऑफ चीजों में लगे हुए हो, जहां पे आप वैरायटी ऑफ चीजों में लगे हुए हो, और जो टॉप लेवल है वो हमारा छोटा है, कम लोग हैं टॉप लेवल में, हर कोई बंदा टॉप लेवल के साथ जाके मीटिंग कर, कर ले, ये पॉसिबल नहीं है, काम हमारे पास इतना ज़्यादा है। समझ में आ रहा है? तो हम ऐसा एक मिक्स स्ट्रक्चर तैयार करते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं? मैट्रिक्स स्ट्रक्चर। चलें पढ़ लें, समझ में आ गया? ये देखो ऐसे ही बनाया हुआ है यहाँ पे, कह रहा है ये अलग अलग फंक्शन है, यहाँ पे आपने अलग अलग प्रोजेक्ट बना दिए, कुछ लोग यहाँ पे होंगे, कुछ लोग यहाँ पे होंगे, कुछ लोग यहाँ पे होंगे, कुछ लोग यहाँ पे होंगे। समझ में आया? आइए पढ़ा दूं। हाँ अब सुनना, यहाँ जो मैंने बोला अंजलि और कशिश का, मैंने बोला कि ये एक नया काम स्टार्ट कर रहे हैं, तो पार्टनर तो एग्जिस्टिंग यहीं से उठा लिए दोनों, और आप बंदे भी यहाँ से ले सकते हो, ले सकते हो बोलो, या नया नया हायर करोगे वो बात अलग है, नया हम बाद में भी हायर कर सकते हैं, अभी एग्जिस्टिंग हमारे पास इतने सारे एम्प्लॉई हैं, हम बोल देंगे यार रसिका जो तेरे पास दो बंदे हैं ना स्टैट ऑडिट वाले, वो यहाँ भेज, दो बंदे यहाँ से उठा लिए, एक कशिश ने बोल दिया मैं लेके आ जाऊंगी, एक अंजलि ने बोल दिया मैं लेके आ जाऊंगी, चार बंदे आ गए, टीम तैयार, यहाँ पे काम चालू कर दोगे आप। तो इसमें क्या कर रहे हो आप मेरे बच्चे, इसमें आप क्रॉस फंक्शनल टास्क कर रहे हो। क्या कर रहे हो? क्रॉस फंक्शनल टास्क फोर्सेस को यूज कर रहे हो, एक फंक्शन से निकाल के दूसरे फंक्शन में भी अपने टास्क को यूज कर रहे हो। आ रहा है या नहीं आ रहा? हाँ, अभी पढ़ाए, अभी मैं पढ़ाता हूं तब आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। पढ़े, आपको ये ब्रॉड व्यू तो मिल गया मैट्रिक्स स्ट्रक्चर का, बोलो नहीं सर कुछ समझ नहीं आया। आया ना? आइए, कह रहा है matrix structure is an organizational structure where the functional functional and the project and the product are combined for simultaneously. It aim to combine the advantage of vertical and the horizontal flow of authority and the communication. ऐसा भी तो हो सकता है, सुनना। अब मान लो यहाँ पे एक एम्प्लॉई है, वो कह रहा है कि सर मेरे को छुट्टी चाहिए या मेरे को सर दूसरे डिपार्टमेंट में शिफ्ट होना है। ध्यान से सुन लो प्लीज। यहाँ पे एक एम्प्लॉई है, वो कह रहा है सर मेरे को छुट्टी चाहिए या दूसरे डिपार्टमेंट में शिफ्ट होना है। क्या ये अकेली डिसाइड कर सकती है? नहीं, ये इनसे बात करेगी, ये इससे बात करेगी, तीनों की मीटिंग लगेगी आपस में। तो आपको दिख नहीं रहा ये वर्टिकल भी यहाँ पे बातें चल रही हैं और हॉरिजॉन्टली भी।
क्लियर है? आ जाओ। तो इसलिए यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है क्या, कह रहा है it aims to combining, it aims to combining the advantage of vertical and horizontal flow of authority and communication. सही है? समझ में आया नहीं आया? नहीं सर। आइए, कह रहा है in the matrix structure there are the functional department with the permanent employee who are assigned to the work in the different different project. So employee have the two employee have two superior, that is product, that is the project manager और the functional manager. जैसे मैंने बोला पार्टनर वन भी उसका सुपीरियर है एम्प्लॉय का, और पार्टनर टू भी एम्प्लॉय का सुपीरियर है। तो ऐसे भी आपको इन्फॉर्मेशन लेनी होगी और ऐसे भी लेनी होगी। समझ में आया? जो लोअर लेवल का बंदा है वो अपने मैनेजर से बोलेगा, मैनेजर फिर पार्टनर वन से बोलेगा, पार्टनर वन बोलेगा पार्टनर टू से पूछ लेता हूँ, पार्टनर टू बोलेगा थ्री से पूछ लेता हूँ। तो कैसे मूव हो रही है इन्फॉर्मेशन, वर्टिकली भी और हॉरिजॉन्टली भी। आ रहा है? आइए, कह रहा है the home, the home department that, that is in engineering, manufacturing, marketing is usually functional and is, and is reasonably permanent. कह रहा है people from these functional unit are assigned temporarily to one और मोर प्रोडक्ट यूनिट और दी प्रोजेक्ट। जैसे मैंने आपको यहाँ पे बोला कि अंजलि दीदी और कशिश दीदी ने एक साथ कुछ मैनेजमेंट कंसल्टेंसी का बोला था, तो कुछ एम्प्लॉय यहाँ से उठा लिए, कुछ यहाँ से उठा लिए, कुछ यहाँ से उठा लिए। क्लियर है? आ रहा है नहीं आ रहा? आइए, कह रहा है matrix structure is most complex. देख, देखो, देखने से ही लग रहा है, देखो क्या हो गया यहाँ पे, देखो देखो कॉम्प्लेक्स लग रहा है आपको। आइए, रायता फैल गया सर। कह रहा है matrix structure is most complex structure. क्यों? Since, since there is both vertical and horizontal flow of authority. दिक्कत नहीं है एम्प्लॉय को, देखो ना, एम्प्लॉय पहले मैनेजर से पूछेगा, मैनेजर ऊपर जाएगा, पार्टनर वन पे जाएगी, फिर पार्टनर टू, पार्टनर थ्री। तो कह रहा है कॉम्प्लेक्स है भैया, यहाँ पे कहानी खराब हो सकती है, दिक्कत आ सकती है एम्प्लॉइयों को। कह रहा है it is the appropriate when the management concludes that other form of organisation structure is not right for the implementation of strategy. ये मैनेजमेंट ने कंक्लूड कर दिया कि और कोई सा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर हमारे में चल नहीं पाएगा, हमें यही ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर लेके चलना पड़ेगा हमारी स्ट्रेटेजी के लिए, तब ये वाला लगाना है आपको। डन। आइए, कह रहा है it is often found in an organisation और विद इन एन एसबीयू। क्या एक एसबीयू के अंदर भी लग सकता है मैट्रिक्स स्ट्रक्चर? बोलो, क्या एक एसबीयू के अंदर भी लग सकता है एक मैट्रिक्स स्ट्रक्चर? बोलो बोलो, लग सकता है, उस पार्टिकुलर एसबीयू के लिए लगा देंगे। कह रहा है when the following three condition exist. अब ये ध्यान से पढ़ना प्लीज, आ जाओ यहाँ पे प्लीज सारे बच्चे इधर। कह रहा है it is often found in an organisation और within an SBU when the following three condition exist. कह रहा है ये तब लगाते हैं जब ये कंडीशन एग्जिस्ट होती है। देखिएगा, कह रहा है idea need to be cross fertilize across the project और दी प्रोडक्ट।
सही है? यानी कह रहा है कि ये चीजें जो मैं करना चाह रहा हूं वो आपस में सारे पार्टनर को पता लग जानी चाहिए। डन। कह रहा है रिसोर्सेज आर स्कार्स, रिसोर्सेज हमारे पास कम है, तो एक ही बंदा कभी इस डिपार्टमेंट में जाएगा, कभी उस डिपार्टमेंट में, कभी इस डिपार्टमेंट में। कभी अंजलि बोलेगी कि भैया मेरे का, मेरे काम करा दो इस बंदे से, कभी रसिका बोलेगी मेरे काम करा दो, कभी कशिश दीदी बोलेगी मेरे काम करा दो। सबका अलग अलग काम है। आ रहा है या नहीं आ रहा समझ में? कह रहा है ability to process the information and to make the decision need to be improve. और वहां पे हमारी जो एबिलिटी है हमारे स्टाफ की प्रोसेस करने की इंफॉर्मेशन और to make the decision need to be improve, वहां पे जो उनकी एबिलिटी है उन्हें इंप्रूव करने की जरूरत है, तो वहां पे ये काम आएगा, है ना। सीए फॉर्म इसका बढ़िया एग्जाम्पल है। वहाँ पे जैसे आर्टिकल होता है, आर्टिकल को इतनी नॉलेज नहीं होती, लेकिन हर जगह जो सी एस लोग होते हैं, जो मैनेजर्स होते हैं, वो उन्हें अच्छे से यूटिलाइज कर लेते हैं और उन्हें चीज़ें सिखा भी देते हैं। डन, समझ में आ रहा है? तो दोनों ही पर्पज अचीव हो जाते हैं। कह रहा है it is widely use in many industries including the construction, health care, research and research and defence. Clear है? डिफेंस में भी यूज हो जाता है। आ रहा है या नहीं आ रहा? बोले चले मतलब। आइए अब फेजेस हैं इसकी, देखना ध्यान से। आइए, सबसे फेजेस वैसे आपस में म्यूचुअली एक्सक्लूसिव यानी अलग-अलग हैं, बोला गया है फेजेस, ध्यान आप अलग-अलग भी पढ़ोगे तो बिल्कुल समझ में आएगा। देखो क्या कह रहा है, डाविश लॉरेंस ने बोला have the have purpose three distinct phases of construction of matrix structure. कहता है कि इसमें तीन फेजेस आती हैं, जब हम कोई मैट्रिक्स स्ट्रक्चर बनाते हैं तो उसमें तीन अलग-अलग फेजेस आती हैं। पहली कौन सी है? कह रहा है क्रॉस फंक्शनल टास्क फोर्स। ये समझा दिया मैंने। क्रॉस फंक्शनल टास्क फोर्स बोले तो जैसे मैंने बोला दीदी अंजलि दीदी कशिश दीदी ने क्या चालू करा था, मैनेजमेंट कंसल्टेंसी का काम, तो आपके यहाँ से कुछ बंदे उठा लिए, एक बोल दिया कशिश मैं लेके आ जाऊंगी, अंजलि ने बोल दिया एक मेरे पास है, ये चार लोग मिलके यहाँ का काम संभाल लेंगे, हमारा काम है इनको काम देना, स्ट्रेटेजी बताना। डन। देखो कह रहा है it is temporary and is created when new project is introduce. हमने क्या करा था यहाँ पे, नया प्रोजेक्ट इंट्रोड्यूस करा था मैनेजमेंट कंसल्टेंसी का। बोलो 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 बोलो, है ना। आइए समझ में आया? नहीं सर कुछ समझ नहीं आ रहा। आ रहा है या नहीं आ रहा? कह रहा है a project manager is in charge of the project as the key horizontal link. तो आप आपस में आपने तीनों में से डिसाइड कर लिया, या तो पार्टनर ही इंचार्ज बन जाएगा या आप एक मैनेजर असाइन कर दोगे कि तू इंचार्ज बन जा, बाकी सब काम संभाल लेंगे। तो ये वाला कौन सा वाला फेज है बताना, क्रॉस फंक्शनल टास्क फोर्स, जब हम क्या कर रहे होते हैं, एक नया प्रोजेक्ट इंट्रोड्यूस कर रहे होते हैं और एक हॉरिजॉन्टली एक को हमें इंचार्ज बनाना है। समझ में आया? समझ में आया नहीं आया? नहीं आ गया। आइए, कह रहा है प्रोडक्ट ब्रांड मैनेजमेंट, आपको प्रोडक्ट का क्या करना है, ब्रांड मैनेजमेंट करना है, तो आप इसको यूज कर सकते हो। किसको?
मैट्रिक्स स्ट्रक्चर को। देखना, कह रहा है if the cross functional task force become more permanent, project manager becomes product and the brand manager. समझ में आया? कह रहा है functional, functional is still primary organizational structure but brand manager act as the integrator. समझ में आया? तो कह रहा है अगर बंदा एक्सपीरियंस हो जाएगा, अब आपने मैनेजमेंट कंसल्टेंसी में एक बंदे को इंचार्ज बनाया था, अब वो काम करते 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 इतना एक्सपर्टीज हो गया उसको कि भैया आप उसको बोलते हो और वो तुरंत काम करके दे देता है, तो आप उसे क्या बना दोगे? बोलो बोलो बोलो, प्रोडक्ट या ब्रांड मैनेजर, वो उसको हैंडल करेगा, लेकिन वो इंटीग्रेटर का भी काम करेगा। कह रहा है जो फंक्शनल, कह रहा है functional is still primary organizational structure but brand manager एक तरह से क्या करता है, इंटीग्रेटर का काम करता है, यानी वो जोड़ के रखता है, जो पुराने काम है वो वो कर लेगा, लेकिन इसका हमने एक तरह से उसे ब्रांड एम्बेसडर बना दिया कि भैया ब्रांड मैनेजर बना दिया कि भैया तू ही संभालेगा इस वाले काम को और तेरे से बेहतर ये कोई नहीं कर सकता। समझ में आया? तो यहाँ पे हमने नया काम स्टार्ट करा था और यहाँ पे उसे हमने बढ़िया बना दिया, काम को अचीव कर लिया, मैच्योरिटी स्टेट पे ला दिया। आ रहा है या नहीं आ रहा समझ में? आ गया ये। लास्ट क्या है? लास्ट क्या है? इसको आप ग्रोथ बोल सकते हो। ये मैच्योर मैट्रिक्स आ गया। मैच्योर मैट्रिक्स देख लो, ये कौन सा था बताना? प्रोडक्ट और ब्रांड मैनेजमेंट, याद रहेगा, प्रोडक्ट और ब्रांड मैनेजमेंट। और अगला क्या आ रहा है? मैच्योर मैट्रिक्स। इसमें देखना कह रहा है it is the final phase of matrix development and involve the dual authority, both functional and the product structure is permanent. All the employee are connected to both the vertical function superior and the horizontal product manager. कह रहा है functional and the product manager have the equal authority and must work together to resolve the disagreement over the resources. समझ में आया? यानी यहाँ पे हमने क्या करा, अब जितने लोग हमारे पास काम कर रहे थे हमारे, हमारे मैट्रिक्स स्ट्रक्चर में, वो सारे वेल नोन है कि मेरे को इसके साथ भी काम करना है और मेरे को इसके साथ भी काम करना है। हमारे यहाँ भी तो यही चलता है, हमारे यहाँ भी पीके सर और विकास सर हम दोनों मिलके जब काम कर रहे होते हैं, हमारे नीचे जितने भी एम्प्लॉई है, कभी वो पीके सर के साथ बैठे होते हैं, कभी वो मेरे साथ बैठे होते हैं, कभी वो मेरी बात सुन रहे होते हैं, कभी उनकी बात सुन रहे होते हैं। अब वो वेल नॉन मैच्योरिटी स्टेट पे आ गए हैं कि इतने टाइम इनका काम रहता है, इतनी तारीख से इतनी तारीख तक, इतनी तारीख से इतनी तारीख तक दूसरे सर का काम रहता है। समझ में आ रहा है? और वो क्या कर रहे हैं, अब जितने भी डिसएग्रीमेंट आ रहे थे पहले, उनमें अब रिजोल्यूशन हो गया कि रिसोर्सेज ऐसे ऐसे बटेंगे। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? क्लियर है? तो ये कौन सा स्टेज है? मैच्योर स्टेज। तो आप इसको भी तीन तरीके से पढ़ सकते हैं। क्रॉस फंक्शनल कौन सा था? इंट्रोडक्शन। और ब्रांड मैनेजमेंट या प्रोडक्ट मैनेजर हम कब बना देते हैं उसे? जब वो ग्रोथ होता है। और थर्ड क्या है? मैच्योरिटी। वहां पे सारे लोग एक साथ सिंक्रोनाइज वे में काम कर रहे हैं और वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली उन्हें पता है कि उनकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है और किस-किस तरीके से उन्हें काम करना है, ताकि हम बेटर अपने रिसोर्सेज को एलोकेट कर सकें, जितने भी डिसएग्रीमेंट है उनको हम खत्म कर सकें। समझ में आया? लिख दोगे पक्का? मैट्रिक्स ये वाला याद हो जाएगा, मैट्रिक्स स्ट्रक्चर। बोलो बोलो, एडवांटेज डिसएडवांटेज पढ़ लें। हाँ, सबसे पहले तो कैरेक्टरिस्टिक्स है भैया, कैरेक्टरिस्टिक्स अभी तक कहीं नहीं आई थी लेकिन यहाँ पे आ गई है, तो समझोगे कैसे? कैरेक्टरिस्टिक्स बोले तो समझेंगे कैसे कि ये मैट्रिक्स स्ट्रक्चर है, है ना? कह रहा है डुअल लाइन ऑफ अथॉरिटी होगी वहां पे। अरे बोलो, कह रहा है violation of principle of unity of command होगा। कह रहा है यानी यूनिटी ऑफ कमांड नहीं चलेगी वहां पे, यहाँ पे क्या चलेगा? डुअल लाइन ऑफ अथॉरिटी, यानी आपको सारे पार्टनर से पूछना पड़ेगा अगर कोई भी डिसीजन लिया जा रहा है तो। आइए आगे, कह रहा है dual source of reward and punishment होगा, अगर कुछ गलती होती है तो दोनों ही सर आपको डांटेंगे। जैसे आप तीनों पार्टनर हो तो तीनों ही पार्टनर को बुरा लगेगा, आपकी ऑर्गेनाइजेशन में कुछ गलत होता है तो तीनों ही आप अलग अलग ट्रीट करोगे। आप बोलोगे दो, दो बजे मेरे पास आ जाइयो, पाँच बजे उन वाले सर के पास चले जाइयो और छः बजे उनके पास, तेरी आज खिंचाई होगी। समझ में आया? तो कह रहा है डुअल सोर्स ऑफ रिवार्ड और पनिशमेंट भी होगा, और लेकिन कोई अच्छा काम कर देगा तो सबसे इनाम भी मिलेगा। आया या नहीं आया? आगे आइए। कह रहा है shared authority by the functional and product manager. तो जो अलग अलग हमारे मैनेजर्स हैं, जो अलग अलग डिवीजन है, वो आपस में क्या कर रहे हैं, जो फंक्शनल लेवल है हमारे आपस में, वो शेयर कर रहे हैं अथॉरिटी। सही है? कह रहा है need of efficient and effective communication, यहाँ पे बहुत ज़रूरी है इफेक्टिव और एफिशिएंट कम्युनिकेशन। अगर कहीं कम्युनिकेशन में दिक्कत होगी तो काम अटक जाएगा, काम नहीं होगा, आउटपुट नहीं आएगा। सही है? तो कम्युनिकेशन यहाँ पे बहुत मेजर रोल प्ले करेगा, क्योंकि ये बिल्कुल साफ होना चाहिए कि दोनों पार्टनर्स में क्या बात हुई है, तीनों पार्टनर्स में क्या बात हुई है, क्या ऑब्जेक्टिव है इस काम को लेके, और कौन-कौन किस-किस ह्यूमन रिसोर्स से हमें ये करवाना है। समझ में आया या नहीं आया? कितने दिन में चाहिए, कैसे अचीव करना है। एडवांटेज देख लीजिए, बहुत ईजी है। कह रहा है project object are clear, clear हो जाता है ऑब्जेक्ट, क्योंकि एक लीडर असाइन करते हैं हम, है ना, एक मैनेजर होता है ना। अरे हम सब तो पार्टनर हैं, लेकिन हमने एक बंदा असाइन कर दिया, तू रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए, वो अंदर अपने अंडर एम्प्लॉय रख के करवा लेगा। आगे आइए, कह रहा है many channels of communication and the worker can see the visible result of their work. सही है? तो उसे अच्छे फीडबैक मिलते हैं, उसे पता चलता है कि भैया ये काम मैंने करा है और मैंने इस काम को यहाँ तक पहुँचाया है, तो उसे अच्छा फीडबैक भी मिलता है, उसे विजिबल होता है अपना काम, कहने की बात है। सही है? कह रहा है shutting down a project is relatively easier, employee can be shifted to no loss of job. कोई जॉब का लॉस नहीं होगा। अगर हम क्या कर रहे हैं, अपने उस वाले ऑपरेशन को बंद भी कर रहे हैं जो हमने मैनेजमेंट कंसल्टेंसी का काम चालू करा था, तो उस केस में कोई हमें दिक्कत नहीं आएगी। हमारे लिए ऑपरेशन को शट डाउन करना बहुत ईजी है। पहले जो वो काम कर रहा होगा हम उसको वहाँ भेज देंगे कि भैया जो तू जो चीज़ें पहले संभाल लेते वो संभाल लो, ये अभी हमने बंद कर दिया। समझ में आया? आगे आइए। कह रहा है it combine the stability of functional structure and the flexibility of divisional structure. समझ में आ रहा है? बोलो बोलो बोलो। तो यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी को ये कंबाइन कर देता है फंक्शनल की किसके साथ? डिविजनल के साथ। डिसएडवांटेज बताओ, कॉम्प्लेक्स है पहले डिसएडवांटेज।
हाँ कॉम्प्लेक्स है क्यों? ड्यू टू हॉरिजॉन्टल और vertical flow of authority command. दूसरी बात, दो दो लोगों से पूछना पड़ता है मेरे को। एम्प्लॉय कह रहा है भैया दो दो लोगों से पूछना पड़ता है, छुट्टी भी लेनी है, दो लोगों से पूछना है, अगर एक, एक मालिक होता तो एक से पूछना पड़ता। कह रहा है dual chain of authority and command violates the principle of unity of command. आ रहा है या नहीं आ रहा? आ गया ये। Dual reporting channel lead to chaos and confusion. Dual reporting करनी पड़ती है, पता नहीं किसको बताएँ या उसको बताएँ, एक को बताते हैं तो दूसरा बोलता है मुझे नहीं बताया। आगे आइए, कह रहा है higher employee cost due to more management positions. तो एम्प्लॉय कॉस्ट भी ज़्यादा आती है क्योंकि हमें कुछ मैनेजर्स असाइन करने होते हैं जो बिल्कुल ही रिस्पॉन्सिबल हो जाएं हमारे टास्क को लेके, क्योंकि हमने अपने टास्क इतने फैलाए हुए हैं, हम इतनी ज़्यादा वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट में खेल रहे हैं कि हमें कुछ मैनेजर पे बिल्कुल रिलाई करना पड़ेगा और उन्हें रिटेन करने के लिए उन्हें पैसा भी देना पड़ेगा, तो इसलिए हाई एम्प्लॉय कॉस्ट आती है। There may be conflict in allocation of resources to the various project. भैया यहाँ पे लड़ाई भी हो सकती है कि रिसोर्स एलोकेशन के ऊपर कि भैया हमारा, हमारा नया काम है तो भैया हमें तवज्जो नहीं दी जा रही, ना हमें टाइम दिया जा रहा, ना हमें पैसा दिया जा रहा। आ रहा है या नहीं आ रहा? बोलिए। नहीं नहीं, सारे करके मैं बोलूंगा तब होगा ब्रेक। सुनो, अब चारों मैं ऊपर से पढ़ा रहा हूं, नीचे से पढ़ लेंगे हम। अब सुनना, अब कौन से बचे हमारे? बोलो बोलो। एसबीयू तो आप क्या हुआ, कुछ पढ़ाया ही कहाँ है यार, तीन टाइप पढ़े हैं तुमने, ये पूरे पूरे कर लेते हैं फिर ब्रेक। बहुत इजी है, एक सांस में खत्म है। आ जाओ, देखो देखो देखो, एक देखो एक देखो, अच्छा लगे तो दूसरा पढ़ना, ठीक है। सबसे पहला क्या आ रहा है? Simple organization structure. Sim-, simple, madam please, सब बच्चे इधर प्लीज यार। सिंपल ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर कैसा होता है? बहुत इजी, एक मालिक बाकी बहुत सारे नौकर, यानी एम्प्लॉय, गलत मत ले जाना। एक मालिक है, बहुत सारे एम्प्लॉय है, कोई स्ट्रक्चर नहीं है, बस ऑनर सीधा बंदों को बताता है, वो बंदे काम करते हैं। समझ में आया? बीच में कोई मैनेजर नहीं, कोई डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी नहीं, कुछ नहीं, काम आता है, हम बोलते हैं कर देते हैं। ऐसा आपने देखा होगा जब आप किसी जनरल स्टोर में जाते हो या किसी बड़ी दुकान में घुसते हो, वहाँ पे बहुत सारे एम्प्लॉय काम कर रहे होते हैं, मालिक बोलता है चल भाई तू इसको देख ले, चल भाई तू उसको देख ले, चल भाई तू उसको देख ले, किसी को भी वो कोई भी काम पकड़ा देता है। समझ में आया? सिंपल स्ट्रक्चर खत्म हो गया। फंक्शनल स्ट्रक्चर बोलो। फंक्शनल फंक्शन के बेसिस पे बांट दिया, जैसे मार्केटिंग अलग कर दी, प्रोडक्शन अलग कर दिया, परचेज अलग, सेल अलग। डिविजनल स्ट्रक्चर बोले तो अब अलग अलग डिवीजन आ गए हमारे, टाटा मोटर्स वाला अलग, कंज्यूमेबल वाला अलग, केमिकल वाला अलग, समझ में आ रहा है? या हमने सेम बिजनेस में ही है, हम हमने अलग अलग वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट बांट दिए और उस डिवीजन के हिसाब से हमने अलग अलग उनको एलोकेट कर दिया। एसबी मल्टी डिविजनल बोले तो डिविजनल को फर्दर बांटा है। एक डिवीजन था हमारा कि हमें साबुन बनाना है, साबुन में भी अब हमने लक्स को अलग कर दिया, पियर्स को अलग कर दिया। आया नहीं आया? और क्या बचा? एसबीओ। एसबीओ आपको बताइए कि हमने किसी को कोर एरिया डिसाइड कर लिया कि यह हमारी स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट है और उसके बेसिस पे हमने अलग अलग ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर हर किसी में अलग अलग दिए हुए हैं। समझ में आया? सारे खत्म हो गए। यहाँ से रीड मार लेते हैं फटाफट, आ जाओ, खुद रीड मार लो, ब्रेक है, पाँच मिनट का ब्रेक है, रीड मारो फटाफट। अब यहाँ से नोट से हम पढ़ लेंगे, समझ में आता जाएगा, बहुत ईजी है। सिंपल स्ट्रक्चर में क्या बताया था बताना, सिंपल स्ट्रक्चर में क्या बताया था बता दो। सिंगल ऑनर होगा, बहुत सारे लोगों का सीधा ऑनर एम्प्लॉय को बोलेगा, वो काम करेंगे। छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशन में ये वाला कल्चर चलता है, जहाँ पे अभी हमारे डिवीजन बने ही नहीं, फंक्शंस बने ही नहीं, हम अभी बस हमने स्टार्ट ही करा है और हमने कोई फंक्शन बनाए नहीं, हर चीज़ मेरे को करनी होती है। समझ में आया? एज्यूम करो नया नया कैफे आपने खोला है, तो आप होगे, आपके साथ एक आधा एम्प्लॉय होगा, हर चीज़ वो कर रहा होगा, टेबल पे कपड़ा भी वो मारेगा, बनाएगा भी वो, लाएगा भी वो, खिलाएगा भी वो, पिलाएगा भी वो। समझ में आया? नहीं सर कुछ नहीं आया, आप पढ़ा दो। It is most appropriate for the organization that follow single business strategy, है ना? जो कैसी बिजनेस स्ट्रेटजी फॉलो कर रही है? Single business strategy, offer line of product in a single geographic market और focus on the cost leadership और फोकस ऑन डिफरेंशिएशन स्ट्रेटजी। सही है, चलें आगे। कह रहा है in this structure the owner manager make all the major decision directly and monitor all the activity while other staff merely execute the function. जो ऑनर है वो सारी स्ट्रेटेजी बनाता है और अगले दिन वो आके बच्चों को काम बताता है, जो भी स्टाफ होते हैं वो स्टाफ उसका काम करते हैं। समझ में आया? अरे बोलो, कैरेक्टरिस्टिक्स देख लो सिंपल स्ट्रक्चर की क्या है। कह रहा है लिटिल स्पेशलाइजेशन ऑफ टास्क, कम स्पेशलाइजेशन होगा टास्क का, क्योंकि एक ही बंदे से हर चीज़ करवा रहे हो आप। वही परचेज भी देख रहा है, वही मैन्युफैक्चरिंग भी देख रहा है, या आप अगर खरीद के ला रहे हो, वही सेल भी देख रहा है, वही लॉजिस्टिक भी देख रहा है, सब कुछ वो कर रहा है एक बंदा। तो कह रहा है कम स्पेशलाइज होते हैं। Few rule and the little formal environment, rule और रेगुलेशन वहाँ पे काम नहीं करते, सीधा एम्प्लॉय से और ऑनर की बात आपस में चलती रहती है, हंसी मजाक भी चलता रहता है, तो फॉर्मल एनवायरनमेंट नहीं होता। कपड़ों की दुकान में आपने ऐसा देखा होगा। अरे बोलो, अनसोफिस्टिकेटेड इंफॉर्मेशन सिस्टम होगा, है ना, and direct involvement of owner manager in day to day operation. जो ऑनर है, जो मैनेजर है, उसका भी डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट वहाँ पे हमेशा रहेगा। कह रहा है due to above characteristics coordination problem that exist in the larger organisation are few. तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन की प्रॉब्लम नहीं आएगी। समझ में आ रहा है? बोलो। अनसोफिस्टिकेटेड इंफॉर्मेशन सिस्टम समझ में आया ना? हाँ हाँ, यानी ज्यादा फैला हुआ इंफॉर्मेशन सिस्टम नहीं है, डायरेक्ट कम्युनिकेशन चलती है। चले आइए, कह रहा है how can simple organisation, organisation structure help to get. कह रहा है कैसे आपका सिंपल ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर हेल्प करता है। कह रहा है since the communication information flow in the simple organisation structure is frequent and direct, new product can be launch into the market quickly and which give rise to the competitive advantage. सीधा ऑनर और जो स्टाफ है उसमें डायरेक्ट कम्युनिकेशन है, तो इसलिए आप नया प्रोडक्ट जल्दी से लॉन्च कर सकते हो। कह रहा है अदर पोटेंशियल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज आपको मिलेगी ओपननेस टू इनोवेशन, ओपननेस होएगी, एम्प्लॉय आपसे डायरेक्टली बात कर रहा है तो वो अपने अपने आइडिया शेयर कर पाएगा। ग्रेटर स्ट्रक्चरल फ्लेक्सिबिलिटी है, इससे ज़्यादा फ्लेक्सिबल तो कोई कुछ हो ही नहीं सकता। और कह रहा है ability to respond more rapidly to the changes in environment. जब कोई नया चेंज आता है, मान लो लॉकडाउन आने वाला है, तो उस केस में एम्प्लॉय और जो ऑनर है साथ में बैठ के स्ट्रेटेजी डिजाइन कर लेते हैं कि कैसे हमें टैकल करना है इसको। समझ में आया? बोलो बोलो। अब सुनना, ये इससे थोड़ा ज़्यादा, इस वाले केस में क्या होगा, फंक्शनल में, फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में क्या होगा, अब हम थोड़े बड़े हो गए हैं, हमारा जो पहले बिजनेस था छोटे लेवल पे चल रहा था, एक ही बंदा था वो सारे काम कर देता था, अब हमारा धीरे धीरे ऑपरेशन बढ़ रहा है, तो हमें अपने काम को अलग-अलग फंक्शन में बांटना पड़ेगा। जैसे कॉर्पोरेट रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो गया, फाइनेंस हो गया, प्लानिंग हो गया, मार्केटिंग हो गया, ह्यूमन रिसोर्स हो गया, सही है। फिर उसके बाद स्ट्रेटेजिक प्लानिंग में आप फाइनेंस में बांट दोगे, प्रोडक्शन में बांट दोगे, engineering, accounting, sales, marketing, human resource, सही है। तो अलग-अलग फंक्शनल एरिया के हिसाब से आप क्या कर दोगे, अपने फंक्शन को डिवाइड कर दोगे और वहाँ पे अलग-अलग मैनेजर अलग-अलग टास्क और ड्यूटी परफॉर्म कर रहे होंगे विद डिफरेंट डिफरेंट एम्प्लॉयज। आ रहा है या नहीं आ रहा? बोलो, आ रहा है? अब सुनना, यहाँ पे थोड़ा सा कह रहा है to coordinate more complex organisational function company should abandon the simple structure in favor of the functional structure. सही है, उन्हें सिंपल हटाना पड़ेगा और फंक्शनल पे आना पड़ेगा। ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है in comparison to the simple. कह रहा है the functional structure is used by the larger company, by the company with the low level of diversification. ज्यादा डाइवर्सिफिकेशन नहीं है तो functional level, functional organisation structure बना के हम काम कर सकते हैं। जहाँ पे डाइवर्सिटी होगी वहाँ पे कौन सा लगाओगे, डिविजनल और मल्टी डिविजनल। अभी आ रहा है, समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा? आइए, कह रहा है functional organisation structure is the hierarchical type of organisation structure. देखो, in this In this, in this people employee are grouped as per the area of specialization. Marketing वाले को मार्केटिंग में रखेंगे, सेल्स वाले को सेल्स में रखेंगे, प्रोडक्शन वाले को प्रोडक्शन में रखेंगे, है ना, रिसर्च एंड डेवलपमेंट वाले को रिसर्च एंड डेवलपमेंट में। स्पेशलाइज एरिया के अकॉर्डिंग हम बंदे को अलग-अलग फंक्शनल एरिया में बांटेंगे। आइए, supervise by a functional manager, एक मैनेजर अपॉइंट करेंगे with expertise in the same field. Functional organization structure consist of the CEO, MD and supported by the functional manager, functional workforce in the field of finance, marketing, production, R&D and human resource management. आ रहा है समझ में? अरे बोलो। मेन सीईओ होगा, सीएफओ होगा, वो वहाँ पे बैठे होंगे और उसके नीचे फंक्शनल हेड होंगे, उन फंक्शनल हेड के नीचे बाकी सारे एम्प्लॉय होंगे। खेले खेले खेला अपना एडवांटेज और डिसएडवांटेज का खेला खेलोगे। आइए, कह रहा है एडवांटेज क्या है, एडवांटेज देख लो। कह रहा है it is simple and inexpensive. जो बाकी के हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर उनसे सिंपल है, सही है? बोलो बोलो। कह रहा है it promote specialization of workforce, अलग अलग डिवीजन में लोग अलग अलग तरह के काम कर रहे हैं तो वो उसमें स्पेशलाइज हो जाएँगे। Encourage efficiency, minimise need of elaborate control system, elaborate करने की जरूरत नहीं है कंट्रोल को, हर जगह अलग अलग कंट्रोल बन सकते हैं और वो अच्छे से सबको पता होते हैं जब सब उस डिवीजन में उस फंक्शनल एरिया में काम कर रहे होते हैं। Allow the rapid decision making, अच्छे से डिसीजन मेकिंग होगी, सब अपने अपने एरिया में काम करेंगे। तो आगे आइए, डिसएडवांटेज क्या है? कह रहा है difference in the functional specialization hamper the communication and coordination. जितने ज़्यादा डिवीजन बनाओगे, जितने ज़्यादा फंक्शनल अलग अलग एरिया बनाओगे, तो वहाँ पे उतना ज़्यादा कम्युनिकेशन और कोऑर्डिनेशन में दिक्कत आएगी। कह रहा है फंक्शनल स्पेशलिस्ट may develop the narrow and myopic perspective and may lose focus of the strategic vision and mission. Purchase वाला सिर्फ परचेज देख रहा है, उसे मतलब नहीं सेल में क्या हो रहा है, डन। तो वो सिर्फ क्या कर देता है, नैरो कर देता है उनका माइंड, वो सिर्फ एक पार्टिकुलर एरिया में ही अपना दिमाग लगा पाते हैं, वो ओवरऑल मिशन और विजन में काम दिमाग नहीं लगा पाते। Low employee morale due to repetitive work, जो एम्प्लॉय है उसे सेम टास्क कराया जा रहा है, रिपीटेटिव वर्क है, तो उसका मॉरल डाउन होता है, धीरे धीरे वो बोर हो जाता है और उसे ऐसा लगता है कि और मेरे को ज़्यादा इनोवेटिव करने का यहाँ पे नहीं मिल रहा है। कह रहा है it creates line and the staff conflict, conflict. तो यहाँ पे लाइन और स्टाफ कॉन्फ्लिक्ट हो, हो सकता है, स्टाफ का आपस में भी हो सकता है और ऊपर नीचे भी कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। कॉन्फ्लिक्ट तो कहीं भी हो सकता है, तो ये किसी में भी लिख सकते हो डिसएडवांटेज में। चलें आगे, the CEO must integrate functional division decision making and coordinate the action of the various function across the organisation. CEO को क्या कर, सीईओ को क्या, क्या करना पड़ता है, इनको इंटीग्रेट करने पड़ते हैं अपने functional decision making and coordinate करना पड़ता है एक्शन को अलग-अलग फंक्शंस के साथ। समझ में आया? एडवांटेज डिसएडवांटेज लिख दोगे, इजी है, पूछेगा नहीं, मेरे को नहीं लगता कि पूछेगा, लेकिन अगर मन अच्छा होगा उनका तो ये इजी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। हम्म?
चलें आगे आइए। अब बात आ रही है किसकी? डिविजनल की। डिविजनल में क्या करेंगे? हाँ, चीफ एग्जीक्यूटिव है, कॉर्पोरेट फंक्शन है और कॉर्पोरेट लीगल है। ये दो अलग-अलग हमारे डिवीजन हो गए, ये दो अलग-अलग हमारे डिवीजन हो गए। डन। तो यहाँ पे क्या है, मैंने जनरल मैनेजर रख दिया डिवीजन ए के लिए, यहाँ पे डिवीजन बी के लिए, सही है। अब डिवीजन ए में अलग-अलग फंक्शनल हेड होंगे और डिवीजन बी में भी अलग-अलग फंक्शनल हेड होंगे। सुनिएगा, पहले हम सिंपल में थे, वहाँ छोटा बिजनेस था, फिर हम फंक्शनल में पहुँचे, वहाँ पे बड़ा बिजनेस है लेकिन ज़्यादा वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट में हम डील नहीं कर रहे। अब हमारा डाइवर्सिफाई हो रहा है बिजनेस, हम अलग-अलग डिविजनल एरिया में यानी अलग-अलग और Branches में एंटर कर रहे हैं। समझ में आ रहा है? जैसे टाटा कंज्यूमर, कंज्यूमर ने टाटा केमिकल भी खोल दिया, टाटा पावर भी खोल दिया, टाटा ऑटोमोबाइल भी खोल दिया, और भी बहुत सारी कंपनियाँ चल रही है। समझ में आया? तो अब हमने डिवीजन बना दिए और डिवीजन में सबके अपने अपने फंक्शनल हेड होंगे। आइए, कह रहा है as the firm grow it faces the difficulty in managing the different product and services in the different market. सही है? कह रहा है hence the divisional structure is preferred to motivate employee control operation and compete successfully. It is suited to the large enterprises which deal in the multiple product to serve the more than one distinctive mar-, market. तो ये सर्व कर रहे हैं एक से ज़्यादा डिस्टिंक्टिव मार्केट, मतलब अलग-अलग वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट में हम काम कर रहे हैं। कह रहा है in the organization structure, in this organization structure people are organize in the one of the four way. आप क्या कर सकते हो, डिविजनल स्ट्रक्चर बना सकते हो बाय द ज्योग्राफिकल एरिया, आप डिविजनल स्ट्रक्चर बना सकते हो बाय दी प्रोडक्ट और सर्विसेज, जैसे हमने बात करी लक्स और पियर्स की। डिविजनल स्ट्रक्चर बना सकते हो, कस्टमर किसका, किस तरह का कस्टमर आप टारगेट कर रहे हो, महँगे वाले को आप देखोगे, सस्ते वाले को हम देखेंगे। कह रहे डिविजनल स्ट्रक्चर बना सकते हो आप प्रोसेस के बेसिस पे, पढ़ लोगे, अंदर का पढ़ लेना। चले समझ में आ जाएगा? बोलो बोलो, आगे आइए। एडवांटेज पढ़ा दूँ सीधा, आइए। एडवांटेज क्या होगी इसकी, आप सोचो। एक ऑर्गेनाइज वे है, फॉर्मल वे है, हाँ बोलो, स्पेशलाइज हो जाएगा, अच्छा कंट्रोल होगा। भैया बहुत वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट में काम कर रहे हैं, कंट्रोलिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मोटिवेट कर पाओगे। हाँ देखो आ जाओ, बहुत ईजी है यार। एडवांटेज कह रहा है promote the accountability since the division manager can be held responsible for the sale and profitability of the division. यहाँ देखो ना, हमने मिस्टर ए को यहाँ का डिवीजन हेड बनाया था, बनाया था, ये देखो है ना, यहाँ पे इसको बनाया, यहाँ पे जनरल मैनेजर इसको बनाया। तो यहाँ पे अकाउंटेबिलिटी बढ़ रही है नहीं बढ़ रही? एक बंदे को रिस्पॉन्सिबल बना दिया और मेरे को पर्सनली वहाँ पे इन्वॉल्व नहीं होना पड़ेगा, मैं ओवरऑल कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी बनाऊँगा। आ रहा है या नहीं आ रहा समझ में? नहीं सर कुछ समझ नहीं आ रहा।
अरे बोलो, चले आइए। तो क्या कर रहा है बच्चे, अकाउंटेबिलिटी को प्रमोट करता है, क्योंकि डिवीजन मैनेजर हेड हमने रिस्पॉन्सिबल बना दिया है सेल्स के लिए और प्रॉफिटेबिलिटी के लिए। हायर करियर डेवलपमेंट होता है मैनेजर का। मैनेजर का क्या होता है, हायर करियर डेवलपमेंट होता है। पहले वो नीचे लेवल पे आता है, सुपरवाइजर लेवल पे, फिर वो फंक्शनल मैनेजर बनता है, उसके बाद वो डिविजनल मैनेजर बन सकता है। हो सकता है एक से ज़्यादा दो डिवीजन का मैनेजर बना दे किसी को। आया या नहीं आया? कह रहा है employee morale is comparatively higher as there is a extensive delegation of work. तो यहाँ पे मॉरल भी हायर रहता है क्योंकि वहाँ पे उसको अलग-अलग काम करने को मिलता रहता है, इनोवेटिव काम मिलने को क-, म-, करने को मिलता रहता है। क्या बोल रहा हूँ, करने को मिलता रहता है। अगला देखो, allow the better control of, controlling अच्छी हो सकती है, सिंपली यही बोल रहा है, है ना। और allow the new business and the product to be added easily. तो इजीली नए बिजनेस, नया बिजनेस और प्रोडक्ट को आप ऐड कर सकते हो। आपको क्या करना पड़ेगा, एक डिविजनल हेड रखना पड़ेगा बस, वो संभाल लेगा। आ रहा है या नहीं आ रहा? चले, हाँ, आप ये भी बोल सकते हो कि अगर और एक्सपेंशन करना चाहते हैं और डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं तो उसके लिए बढ़िया है, है ना। ग्रोथ स्टेज में बहुत अच्छे से काम करेगा ये। बोलो डिसएडवांटेज बताओ। कॉस्टली है, it is costly structure as is required the functional specialist for each of the division who are highly paid. Her division में अलग-अलग फंक्शनल हेड रखोगे तो उनकी कॉस्ट बेटा ज़्यादा आएगी, तो ये क्या है, कॉस्टली स्ट्रक्चर है। There is duplication of function across the organisation. Her organisation में अलग सेम फंक्शन बार-बार रिपीट हो रहे हैं। बोलो, हो रहे हैं या नहीं हो रहे? हर अलग ऑर्गेनाइ-, हर अलग डिवीजन का हमारा परचेज होगा, हर अलग डिवीजन का सेल्स होगा, प्रोडक्शन होगा, मैन्युफैक्चरिंग होगी, आर एन डी होगी। हाँ, तो आप डुप्लीकेट फंक्शन कर रहे हो पूरी ऑर्गेनाइजेशन में। क्या है, require the elaborate headquarter driven control system which may be costly. तो भैया वहाँ पे हेडक्वार्टर ड्राइवन कंट्रोल सिस्टम आपको लगाना पड़ेगा, जहाँ पे एलोबरेट करना, करने का भी अपना खर्चा आएगा, टाइम कंज्यूमिंग है, है ना। Create the region product and the consumer may receive the special treatment and it may difficult to maintain the consistency in the company. तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग ट्रीटमेंट मिल रहा होगा जो कस्टमर है उनको, तो यहाँ पे कंसिस्टेंटली एक कंपनी में रुकना इजी नहीं है। चले चले आगे, मल्टी डिविजनल देख लो, बस इसी का एक एक्सटेंशन है, इसको एम फॉर्म भी बोलते हैं भाई, है ना। मल्टी डिविजनल क्या है बोलो? हाँ आइए, क्या सब इजी है, ऐसा ही है, जल्दी जल्दी हो जाएगा। देखो आओ बच्चों प्लीज, फोन में क्या कर रहे हो यार आप, आ जाओ। मल्टी डिविजनल स्ट्रक्चर कह रहा है multi divisional structure was develop in 1920s in response to the coordination and control related problem in the large firm. क्यों आया ये, क्यों जन्म हुआ? कोऑर्डिनेशन और कंट्रोल रिलेटेड प्रॉब्लम आई लार्ज फर्म में, तब इस ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर का जन्म हुआ, जिसको हम क्या बोलते हैं, मल्टी डिविजनल स्ट्रक्चर। कह रहा है this structure require the compose of operating division where each division represent the separate business. क्या कह रहा है, ये जो स्ट्रक्चर है ये कंपोज करता है क्या, of operating division where each division represent separate business. अलग-अलग जो डिवीजन है वो अलग-अलग सेपरेट बिजनेस है, तो हमने डिवीजन में ही हम एक सेपरेट बिजनेस लाइन हम बना देते हैं और उसे दो भागों में बांट देते हैं और उसमें अलग-अलग फंक्शनल हेड होते हैं, तो उसको क्या बोल देंगे, मल्टी डिविजनल बोल देंगे। समझ में आया? देखो कह रहा है the top corporate manager delegate the responsibility and authority for the day to day operation and the business unit strategy to the divisional manager को। It, it is, it calls for creating the separate division where each division represent a business, that is semi automation. Done. तो कह रहा है each division has its own functional hierarchy और the department. Division manager are being are given responsibility day-to-day operation for the divisional level strategy. Corporate office determine the long-term strategy and exercise the overall financial control. बिल्कुल डिविजनल वाली चीजें सारी यहाँ पे लिखी हुई हैं, बस ये मल्टी है, जैसे टास्क और मल्टीटास्किंग होता है। आ रहा है या नहीं आ रहा? आइए सुनिएगा। कह रहा है how, how are the division manage. कह रहा है when the firm is less diversified, तो कह रहा है strategic control is used to manage the division. Strategic control refer to the operational understanding by the corporate officers of strategy being implemented by the division. तो स्ट्रेटेजिक कंट्रोल आप लगाओगे अगर आप लेस डाइवर्सिफाइड हो, तो यानी आपने अपनी स्ट्रेटेजी में यहाँ पे कंट्रोल लॉन्च करोगे कि ये कंट्रोल हमारी स्ट्रेटेजी में रहेगा और इसके अकॉर्डिंग हम ठीक से मैनेज कर पाएँगे चीज़ों को। कह रहे हैं when highly diversify है, तो कह रहा है it is not possible for corporate officer that is strategic business manager to fully understand the operation of all the business unit. कह रहा है financial control is used to manage the division which enable the corporate business managers to manage the cash flow of the division through the budget and the emphasis the profit from the distinctive business. अगर हम अलग-अलग वैरायटी में काम कर रहे हैं तो कह रहे हैं वहाँ पे आप फाइनेंशियल कंट्रोल लगाओगे और उसके अकॉर्डिंग देखोगे कि जो काम है वो बजट के अकॉर्डिंग हो रहा है या नहीं हो रहा बाकी सारे डिवीजन में, तो है ना। यानी ये, ये यहाँ पे विजिबल, विजिबिलिटी ज़्यादा है, आप डायरेक्टली देख सकते हो, यहाँ पे विजिबिलिटी कम है, आपको दूसरे कंट्रोल भी लगाने पड़ेंगे स्ट्रेटेजिक कंट्रोल के साथ साथ। चलें आगे। हाँ, तो मल्टी डिविजनल से मेरे को नहीं लगता क्वेश्चन पूछेगा, बस ये पूछ सकता है एम फॉर्म ऑफ डिवीजन कौन सा डिविजनल स्ट्रक्चर, तो आप बोलोगे मल्टी डिविजनल है। सारी बातें इसमें वही है जो डिविजनल स्ट्रक्चर में है। आ रहा है या नहीं आ रहा? हाँ, जब ज़्यादा डाइवर्सिफाई करते हैं अपने ऑपरेशन को तो, तो लगाना पड़ता है। देख लो यहाँ पे देख लो इसका, अच्छा एसबीयू में आ गए, एसबीयू पे आ जाओ आप। एसबीयू क्या है, यहाँ पे स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट के हिसाब से हम अपने ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर को क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं, ब्रेक कर रहे हैं। देखना कह रहा है यहाँ तक तो समझ, समझा दिया था मैंने, स्ट्रेटेजिक प्लान होता है। स्ट्रेटेजिक प्लान में आप स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट ए बना दी, स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट बी बना दी, स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट सी बना दी और स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट डी बना दी। यहाँ पे हमने डिवीजन नहीं बनाया, यहाँ पे हमने एसबीयू क्रिएट करे हैं। ये बोल सकते हैं कि डिवीजन को ही हम एसबीयू के नाम से जान रहे हैं। हमारे जो कोर प्रोडक्ट है हमने वो डिसाइड कर लिए और उसमें हमने अलग-अलग एसबीयूज क्रिएट करने के बाद अब इसमें हमने देखो डिपार्टमेंट बना दिए, बी में हमने डिपार्टमेंट बना दिए और डी में डिपार्टमेंट बना दिए। हमने सी और ए में डिपार्टमेंट नहीं बनाया, क्यों? क्योंकि हो सकता है कि ये वाले एसबीयू लेस प्रॉफिट मेकिंग हो और ये दोनों हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। हाँ, हमें इन पे ध्यान देना है, हमें इसमें अपनी कोर कॉम्पिटेंसी दिखानी है, हमें इसमें ज़्यादा काम करना है, हमें इसमें ज़्यादा प्रॉफिट बनाना है। हमें दिखता है कि हमारा कोर एरिया ये है, ये वाला एसबीयू है और ये वाला एसबीयू है, तो इसलिए यहाँ पे हमने ज़्यादा डिवीज़न नहीं रखे। या ये हो सकता है कि यहाँ पे ज़रूरत ही ना हो डिवीज़न की, यहाँ पे ज़रूरत ही ना हो। आ रहा है या नहीं आ रहा? यहाँ पे वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट हो सकते हैं, हो सकता है ये एफएमसीजी हो, ऑटोमोबाइल हो, बोलो। और यहाँ पे सिर्फ एक काम चल रहा है, टाटा पावर का काम चल रहा है, यहाँ पे ज़्यादा काम हम कर नहीं रहे। हाँ, बस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर का काम है। आ रहा है या नहीं आ रहा? आइए, एसबीयू भी एक तरह से डिविजनल की तरह ही है। आ जाओ, जल्दी जल्दी रीड कर देता हूँ आपके लिए। कह रहा है SBU concept is relevant for the multi product and multi business enterprises. किसके लिए जरूरी है? प्रोडक्ट भी मल्टीपल है, बिजनेस भी मल्टीपल है। कह रहा है it is a scientific grouping of related business division which can be planned independently. कह रहा है strategic business unit structure consist of at least three level with a corporate headquarter at the top level, SBU group at the second level and division group by the relatedness with the each SBU at the third level. तो सुनना, डिवीजन के ऊपर भी बीच में एक बंदा बिठा दिया हमने, कहाँ पे? एसबीयू लेवल पे। समझ में आया आपको? हाँ, फिर डिवीजन लेवल, फिर फंक्शनल लेवल। आ रहा है नहीं आ रहा? कॉर्पोरेट तो था ही अपना टॉप लेवल, उसके नीचे एसबीयू, उसके नीचे डिवीजन, उसके नीचे फंक्शनल। चलें आगे। कह रहा है when the number of product become huge, FMCG का एग्जांपल ले सकते हो, बहुत सारे उसमें वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट आते हैं, दाल चावल ये वो, है ना, आते हैं नहीं आते? कॉलगेट आ गया, सिगरेट एक अलग है, आईटीसी कंपनी का अगर एग्जांपल दूं तो वो तो तंबाकू में भी है और एफएमसीजी में भी है, है ना। आ जाओ, कह रहा है when number of product become huge it is not practical to provide the strategic strategic treatment to each product. It is necessary to group product businesses into the manageable number of strategically related business. अब सुनना, variety of, variety of product है हमारे, एफएमसीजी का एग्जांपल बेस्ट सूटेड एग्जांपल है, बहुत सारे प्रोडक्ट आ-, आते हैं वहाँ पे। तो वहाँ पे हमने क्या करा, हमने बोला टाटा टी का एक अलग एसबीयू बनाओ, टाटा टी का अलग एसबीयू बनाओ, टाटा नमक का अलग एसबीयू बनाओ, बाकी जो छोटे प्रोडक्ट हैं उन्हें एक अलग एसबीयू में रखो। समझ में आया? तो कह रहा है बहुत सारे प्रोडक्ट रेंज है हमारी, प्रोडक्ट लाइन है, तो इसलिए हम अलग अलग एसबीयू में उसको बांट देंगे। पढ़ ले। कह रहा है कैसे ग्रुप करोगे, देखो कह रहा है how to group the product और बिजनेसेस। कह रहा है historically large organisation make the SBU on the territorial basis and strategic planning was made on the basis of territory. कह रहा है टू डिफिकल्टी आएगी यहाँ पे। पहली डिफिकल्टी क्या है, a given territorial SBU may have the unrelated product due to which the product with dissimilar characteristics get some strategic planning. कह रहा है जब बहुत सारे प्रोडक्ट में हम डील कर रहे होते हैं तो हमें क्या करना होता है, वो अब छोटे-छोटे प्रोडक्ट हैं वो हमारा पूरे रेवेन्यू का 10% कमा के दे रहे हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, लेकिन उसमें ये ज़रूरी नहीं सारे रिलेटेड हो आपस में, ये ज़रूरी नहीं सारे रिलेटेड हो आपस में, लेकिन स्ट्रेटेजिक प्लानिंग की वजह से हमने एक ग्रुप में डाल दिया उन्हें। समझ में आया? फिर कहता है since a number of territorial SBU handle same product, same product gets different strategic planning treatment. कह रहा है क्योंकि एक टेरिटोरियल की वजह से अलग-अलग एसबीयू हमने बनाए हैं, तो उनके लिए भी अब स्ट्रेटेजिक प्लान बनाना पड़ेगा जो छोटे वाले क्लब करे, और जो एक अलग से बनाया उसके लिए भी अलग से स्ट्रेटेजिक प्लान बनाना पड़ेगा। तो कह रहा है इसकी वजह से हमें क्या करना होता है, देखो कह रहा है since the number of territorial SBU handle the same product, same product get different strategic planning treatment. तो पहले तो वो अगर देखा जाए तो सारे एफएमसीजी प्रोडक्ट हैं, लेकिन हमने उसे अलग से कैटेगराइज कर दिया, अलग एसबीयू में डाल दिया, तो उसके लिए अलग से प्लानिंग की जरूरत अब पड़ेगी। समझ में आया? आगे आ जाओ। कह रहा है ideally grouping of the division may be done on the basis of similar product की वजह कर सकते हो, कस्टमर के बेसिस से डिवाइड कर सकते हो, और टेक्नोलॉजी के बेसिस पे भी आप अपना एसबीयू का डिवीजन कर सकते हो। आ रहा है या नहीं आ रहा? अगर आपसे पूछेगा किस बेसिस पे आप डिवीजन कर सकते हो, तो पहला ट्रेडिशनल अप्रोच क्या है, टेरिटोरियल बेसिस, और बाद में जो अलग बोला एडिशनल जो है ग्रुपिंग कैसे कर सकते हो, सिमिलर प्रोडक्ट की एक साथ कर सकते हो, कस्टमर के हिसाब से बांट सकते हो, टेक्नोलॉजी के हिसाब से बांट सकते हो। आ रहा है या नहीं आ रहा? नहीं। चले आगे आइए। कह रहा है the principle underlying the grouping is that all related product and the related form of stand point of the function should fall under the one SBU. कह रहा है जो रिलेटेड प्रोडक्ट होंगे उन्हें हम एक जगह क्लब कर देंगे। कह रहा है it is the extension of divisional structure. लगता नहीं आपको? आपको बीच में हमने एक और डाला ना, डिविजनल के बीच में हमने एसबीयू डाल दिया, तो ये क्या है, एक एक्सटेंशन है किसका, डिविजनल स्ट्रक्चर का, where the similar division are grouped into the SBU division within a SBU are related but the SBU are not related to each other. सही है, आ रहा है? तो जो रिलेटेड है उन्हें एक एसबीयू में डाल देंगे और हर एसबीयू अलग-अलग होगा, वो आपस में रिलेटेड नहीं होते। कह रहा है thus the SBU is composed of the operating unit where the each unit represent the separate independent businesses. हर जो एसबीयू है वो अपने आप में एक अलग सेपरेट बिजनेस यूनिट है। आ रहा है या नहीं आ रहा? कह रहा है top management delegate the authority and responsibility for the day to day operation and the business unit strategy to the SBU manager को डाल देते हैं। जो उनका डे टू डे का काम होता है वो किसको दे देंगे, वो जैसे वहाँ डिविजनल मैनेजर को दे रहे थे वैसे यहाँ पे किसको दे देंगे, एसबीयू मैनेजर्स को। आ रहा है नहीं आ रहा? फिर कहता है SBU manager report to the CEO of the organisation and is accountable for the profit and sale of the SBU and SBU is a profit centre. सही है, कभी भी लॉस सेंटर मतलब लॉस वाले जो यूनिट जो प्रोडक्ट है उनको एसबीयू नहीं बनाओगे, हमेशा वो एक प्रॉफिट सेंटर होना चाहिए। आपने पढ़ा था ना cost centre profit centre costing में, पढ़ा था नहीं पढ़ा? नहीं पढ़ा अभी पढ़ लोगे फिर फाइनल में होगा। कॉस्ट सेंटर प्रॉफिट सेंटर पढ़ोगे। आ जाओ। By such delegation corporate officer are responsible for formulating, implementing overall corporate strategy. They manage the SBU through the financial strategic control. Identification of the SBU is starting point of the strategic planning. समझ में आया? बोलो बोलो बोलो। हाँ सही है। कैरेक्टरिस्टिक्स हम पढ़ चुके हैं एसबीयू की, वहाँ से पढ़ लेना। आगे आ जाओ। Attributes, advantage, disadvantage of SBU structure. पक्का? बस एडवांटेज डिसएडवांटेज पढ़ा देता हूँ, एट्रीब्यूट्स तो आपको पता है, एट्रीब्यूट्स पता है। आ जाओ। अबे पाँच पॉइंट है बस एडवांटेज डिसएडवांटेज में, मरने लगते हो। आ जाओ, सार्थक से सीखो कुछ, कभी नहीं बोलता ब्रेक के लिए। कह रहा है scientific grouping of business help the corporate advantage पढ़ दूँ? ए, अरे रीड मानना है, मैं पढ़ रहा हूँ यार, आपको पढ़ना भी नहीं है, आप बस देखो समझ में आएगा। देखो एसबीयू, एसबीयू ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की मैं एडवांटेज पढ़ने जा रहा हूँ, देखो बहुत इजी है। कह रहा है scientific grouping of businesses help the corporate headquarter to concentrate on the strategic planning rather than operational control. सही है, तो यहाँ पे किस पे काम होता है बोलो? हाँ, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग पे। कह रहा है in SBU similar division are group which may give rise to the synergy benefit and advantage to doing the work together. एक जैसे बिजनेस एक साथ कंबाइन करते हैं तो सिनर्जी इफेक्ट का हमें फायदा मिलता है। कह रहा है each SBU is related as the treated as the profit centre, they react quickly to the environmental changes. क्योंकि सारे के सारे एसबीयू हमारे कैसे हैं, प्रॉफिट सेंटर है, तो इसलिए एनवायरमेंटल चेंजेस में ये क्विकली क्या करता है, रिएक्ट करता है। It promote the accountability, enable the company to monitor the performance of each SBU है ना। प्रमोट करता है अकाउंटेबिलिटी को, इनेबल करता है कंपनी को मॉनिटर करने के लिए परफॉर्मेंस हर एचबीयू की। फिर कह रहा है it help in improved coordination with the SBU and the organisation, improve coordination हो जाता है एसबीयू के साथ और ऑर्गेनाइजेशन के साथ। कह रहा है फैसिलिटेट करता है comparison between the two और more SBU leading to the healthy competition. आ रहा है या नहीं आ रहा? क्या क्या पाँच पॉइंट बताए बताना। हाँ, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग होती है, डिवीजन ऑफ वर्क अच्छा होता है और उससे क्या होता है, सिनर्जी इफेक्ट मिलता है। अरे हम एक साथ वाले प्रोडक्ट को एक साथ कंबाइन कर रहे हैं तो सिनर्जी इफेक्ट आता है, तो ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। फिर कह रहा है हर जो एसबीयू है हमारा प्रॉफिट सेंटर होता है, इसलिए वो इन्वायरमेंटल के साथ जल्दी रिएक्ट करता है। और फिर कहता है अकाउंटेबिलिटी बढ़ती है, कंपनी मॉनिटर करना परफॉर्मेंस बहुत ईजी हो जाता है, उस तरीके से आप कर सकते हो। इंप्रूव होता है coordination between the SBU and the organisation में। और लास्ट क्या है, कंपैरिजन करना टू और मोर एसबीयू का leading to the healthy competition. तो आप अपना एसबीयू का दूसरे कंपटीटर के साथ कंपैरिजन कर सकते हो, उससे हेल्दी कंपटीशन भी जनरेट होता है। अब डिसएडवांटेज देख लो, डिसएडवांटेज क्या है बताओ। एक एडिशनल लेवल ऑफ मैनेजमेंट जिंदा हो गया तो इसलिए कॉस्टली है। बोलो, डिवीजन के ऊपर एक और एसबीयू हेड बैठा दिया ना, तो कॉस्टली है, उसका भी पैसा देना पड़ेगा। Need elaborate the control mechanism, हर जगह कंट्रोल मैकेनिज्म को एलोबरेट करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा यहाँ पे ऐसे करना है, यहाँ पे ऐसे करना है। It may result in the unhealthy competition among the SBU for the corporate resources. ठीक है, कॉर्पोरेट रिसोर्सेज की वजह से अनहेल्दी कंपटीशन को भी यहाँ पे लोग यूज करने लगते हैं, ये करने के लिए कि मेरा वाला ज़्यादा प्रॉफिट कमाए। आ रहा है या नहीं आ रहा? हम्म, हम्म, हम्म। बोलो बच्चा लोग। सारे हमारे खत्म हो गए, क्या थे टाइप ऑफ Organizational structure, सारे हमने निपटा दिए उनकी एडवांटेज और डिसएडवांटेज के साथ। हाँ दिखा रहा हूँ आप, डन। आइए चलें आगे अब। Thank you. कितना बचा है जल्दी बता दो। अब इसका एक दूसरा फेज है इस चैप्टर का, सुन लो बच्चे, एक दूसरा फेज है जहां पे हम बात करेंगे शायद लीडरशिप के बारे में। आइए strategic leadership, दो मिनट का ब्रेक लेते हैं फिर इसको स्टार्ट करेंगे। कल चैप्टर बहुत जल्दी खत्म हो रहा है, है ना। तो बात करते हैं strategic leadership की। लीडरशिप का मतलब, हाँ जैसे गांधी जी, हाँ एक लीडरशिप पर्सनैलिटी जिसको देख के एक विचारधारा आ जाती है लोगों के सामने, है ना। वैसे ही ऑर्गेनाइजेशन में एक बंदा एज ए लीडर काम कर रहा होता है जो उसके विजन को लेके चलता है, और उसके साथ-साथ वो जो जितने भी नीचे लेवल के बंदे हैं उसके साथ उनको वो मिशन बताते हुए विजन को अचीव करवाता है। डन। आइए, वही बात यहाँ सिंपल सिंपल लिखी है लीडरशिप के बारे में। मैंने एक बहुत बढ़िया एग्जांपल दिया आपको गांधी जी का कि एक लीडरशिप पर्सनैलिटी जिसको देख के आपको पता चल जाए कि भैया ये वॉलंटरली डिसीजन ले सकते हैं। इन्हों-, उन्होंने ही तो बोला कि अहिंसा से हम जीत सकते हैं, है ना। उन्होंने एक अलग रास्ता बनाया और उन्होंने करके दिखाया ये। डन। चले आइए, कह रहा है leadership leadership is the ability of influencing other to the voluntarily make decision. क्या करना? इन्फ्लुएंस करना कि वो वॉलंटरली डिसीजन ले पाए, एंड एनहांस करना long term success while maintaining the short term financial stability. तो यहाँ पे हम ऑर्गेनाइजेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं इसको। तो कह रहा है कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के साथ साथ क्या करना, एनहांस करना लॉन्ग टर्म सक्सेस को, ये मेक श्योर करता है एक लीडर। आइए, कह रहा है strategic leadership help in, strategic leadership किसमें हेल्प करती है? डेवलप करना और communicating the vision of the future, यानी फ्यूचर का अपना क्या विजन होने वाला है उसके लिए फॉर्मुलेट करना strategy in the light of internal और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। कह रहा है ब्रिंग करना about the changes required to implement strategy, क्या क्या चेंजेस जरूरी हैं उस जो स्ट्रेटजी हम बना रहे हैं उसको इंप्लीमेंट करने के लिए, और इंस्पायर करता है स्टाफ को to contribute to the strategic execution. सही है, तो वो इंस्पायर करता है स्टाफ को कि भैया आप इसका स्ट्रेटेजिक क्या करो, कंट्रीब्यूशन करो स्ट्रेटेजिक एग्जीक्यूशन में। सही है, चले क्या क्या करता है बताना, स्ट्रेटेजिक लीडरशिप में क्या क्या आता है? हेल्प करता है डेवलप करने में और कम्युनिकेट करने में विजन। दूसरा, उस विजन को अचीव करने के लिए स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी, तो स्ट्रेटेजी बनाते हैं इन लाइट ऑफ इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। उस स्ट्रेटेजी को जो बनाया है उसके लिए क्या क्या चेंजेस रिक्वायर हैं उसको वो इम्प्लीमेंट करते हैं, और लास्ट वो इंस्पायर करते हैं स्टाफ को कंट्रीब्यूट करने के लिए किसमें, स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूशन में। आया? हाँ, कह रहा है role play by the strategic manager. अब कह रहा है जो स्ट्रेटेजिक मैनेजर हैं उनके द्वारा क्या क्या रोल प्ले करे जाते हैं। देखो जैसे ये वो विजनरी रोल में काम कर सकते हैं, क्या बन सकते हैं वो, मोटिवेटर। वो क्या बन सकते हैं, चीफ स्ट्रेटेजिस्ट, वो पॉलिसी मेकर और इन्फोर्सर बन सकते हैं, या crisis manager like a chief administrator की तरह भी काम कर सकते हैं। तो ये सब कौन है बताइए, स्ट्रेटेजिक मैनेजर्स, है ना, यानी लीडर मैनेजर हैं ये लीडर मैनेजर हैं। एक वर्ड था लीडर, एक था स्ट्रेटेजिक लीडरशिप, और ये तीसरा जो नीचे आया है लीडर मैनेजर। समझ में आया? चलें आगे, आइए। अब कहता है five leadership role play by the strategic manager for the good strategy execution. As it is question आ सकता है, एज इट इज क्वेश्चन आ सकता है क्या, five leadership role play by strategic manager for good strategy execution. एक गुड स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूशन के लिए क्या रोल प्ले करने होते हैं किसको, स्ट्रेटेजिक मैनेजर को। स्ट्रेटेजिक मैनेजर कौन, लीडरशिप मैनेजर, जो अभी हमने ऊपर बात करी ना, देखो ना यहाँ पे बात करी ना, मोटिवेटर की तरह काम कर सकता है, पॉलिसी मेकर की तरह, एनफोर्सर की तरह, क्राइसिस मैनेजर की तरह। आइए क्या करेगा, देखो बहुत ईजी है। कह रहा है वो, प्लीज बच्चों, कह रहा है strategic leader is a change agent and who ensure that changes are successfully implemented. तो वो एज ए चेंज एजेंट की तरह काम करता है। Manager have the five leadership role to play in the pushing of the good strategy execution. Number one क्या है, staying, staying on the top what is happening, monitoring the process, solving the issue, removing the obstacles. आगे आ जाते हैं from the path of the strategy execution. मुश्किल होगी। आइए कह रहा है keeping the organisation responsive to the changing situation. सबसे पहले क्या बोला, वो टॉप पे रह के मॉनिटरिंग करता है। दूसरे में बोल रहा है वो जो सिचुएशन में चेंजेस होते रहते हैं उनके लिए वो रिस्पॉन्स डिजाइन करते हैं। कह रहा है वो प्रमोट करते हैं culture of esprit de corps in the organisation, यानी टीम वर्क, है ना। आगे आइए, कह रहा है एक्सरसाइज करते हैं ethical leadership and ensuring that the company act as a model corporate citizen. और वो ये इंश्योर करते हैं कि जो हमारी कंपनी है एक वो कॉर्पोरेट सिटीजन की तरह काम करे, है ना। कह रहा है पुश करते हैं करेक्टिव एक्शन लेने के लिए to improve the strategy execution and performance. Strategy के एग्जीक्यूशन के लिए और उसकी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए वो करेक्टिव एक्शन लेने के लिए हमें पुश करते हैं। दीपिका मैडम ये पाँच पॉइंट बताइए। पहला, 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 जल्दी बोलो। कह रहा है ये पाँच क्या है, ये लीडरशिप रोल्स हैं जो एक स्ट्रेटेजिक मैनेजर को फॉलो करने होते हैं एक अच्छी स्ट्रेटेजी को एग्जीक्यूट करने के लिए। पहला, टॉप लेवल पे रहकर वो क्या करता है, देखता है क्या हो रहा है, कहाँ पे मॉनिटरिंग की जरूरत है, कहाँ पे, कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, कहाँ पे हमें सॉल्व करनी है प्रॉब्लम, कहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट को रिमूव करना है, है ना। पॉइंट टू, चेंजिंग एनवायरनमेंट के रिलेशन में उसको रिस्पॉन्सिव बनाता है अपने ऑर्गेनाइजेशन को। पॉइंट थ्री, टीम वर्क का कल्चर लेके आता है ऑर्गेनाइजेशन में। पाँच मतलब फोर्थ, एथिकल लीडरशिप पे काम करा जाता है इंश्योर करने के लिए कि हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन है मॉडल कॉर्पोरेट सिटीजन की तरह काम करे। और लास्ट, करेक्टिव एक्शन लेता है जहां जहां पे इंप्रूवमेंट चाहिए, जहां जहां पे परफॉर्मेंस मेजरमेंट हमने करी है। आ रहा है या नहीं आ रहा? याद करना पड़ेगा एज it is. अगर आप ये सोच के पढ़ोगे कि थ्योरी है मेरे दिमाग में नहीं जा रही तो आपको कुछ नहीं आएगा। डन। आपको इसे प्रैक्टिकल बना के याद करना होगा और याद करके वहां पे लिखना भी पड़ेगा। डन। तो उसके लिए पढ़ना जरूरी है। आइए, जैसे बेटा यहाँ पे श्री नारायण मूर्ति जी का एग्जाम्पल है कि उन्होंने एज ए सीईओ बहुत बढ़िया काम करा इंफोसिस में और वहाँ पे एक ऐसा इन्वायरमेंट बनाया, कह रहा है Infosys is the strong management and development program चलाया and build the management talent and strategic leader with the ethical value. यानी इंफोसिस का नाम उन्होंने वर्ल्ड वाइड और पूरे इंडिया में फैलाया। चलें आगे, आइए दूसरा एग्जाम्पल है धीरूभाई अंबानी जी का, जिन्होंने बेटा अपने बलबूते इतना बड़ा एम्पायर खड़ा कर दिया, एक अकेला बंदा जिसने इतना सब कुछ बना दिया कि अब वो पूरे इंडिया को और इंडिया के बाहर भी सर्व कर रहे हैं। आ रहा है या नहीं आ रहा? आइए, कह रहा है रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी? स्ट्रेटेजिक लीडर मैनेजर की। अब मैनेजर की बात हो रही है, है ना? स्ट्रेटेजिक लीडर मैनेजर की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है? अगर कोई स्ट्रेटेजिक लीडर मैनेजर है तो वो क्या-क्या करेगा? देखो वो क-, क्या करेगा बोलो? स्ट्रेटेजिक डिसीजन लेगा। वो क्या करेगा? स्ट्रेटेजिक डिसीजन लेगा। दूसरा फॉर्मुलेट करेगा उस स्ट्रेटेजिक डिसीजन के लिए पॉलिसी प्लान, उन्हें इंप्लीमेंट करेगा। उसके बाद इंश्योर करेगा effective communication within the organisation. Strategic का या पॉलिसी का जो इफेक्टिव कम्युनिकेशन होगा वो ऑर्गेनाइजेशन में इंश्योर करेगा। मैनेज करेगा ह्यूमन कैपिटल को, ठीक है, मैनेज करेगा चेंजेस इन द ऑर्गेनाइजेशन को, क्रिएट करेगा एंड सस्टेन करेगा स्ट्रॉन्ग कॉर्पोरेट कल्चर। आ रहा है? तो कह रहा है अनलाइक स्ट्रेटेजिक लीडरशिप, जो मैनेजरियल लीडरशिप है is generally concern with the short term and day to day activity. तो जो मैनेजरियल लीडरशिप है वो डे टू डे एक्टिविटी में काम आती है। उनके ये सारे बेटा रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं, ये भी याद करने हैं। हो जाएँगे, एक बार खेल लो मेरे साथ। पहला स्ट्रेटेजी डिसीजन लेगा, उसके लिए पॉलिसी बनाएगा, उसके लिए प्लान बनाएगा, उन्हें इंप्लीमेंट करेगा। तीसरा इंश्योर करेगा इफेक्टिव कम्युनिकेशन, ह्यूमन कैपिटल को मैनेज करेगा, चेंजेस एनवायरनमेंट को देखेगा और क्रिएट करेगा एक स्ट्रॉन्ग कल्चर। हो जाएगा? बोलो। आप सोचो ना, आप एज ए मैनेजर हो और आपको एक टीम मिली जहाँ पे तीन लड़की और दो लड़के हैं और लड़के बदतमीज हैं, तो वहाँ पे आप एक स्ट्रॉन्ग कल्चर फॉलो करवाओगे ना उनसे, हाँ, कि तमीज़ से बात करो, जो लेडीज़ को रिस्पेक्ट पे करनी चाहिए वो रिस्पेक्ट पे करो, उस तरीके से रहो जो हमारी वैल्यू है ऑर्गेनाइजेशन की, हमारी ऑर्गेनाइजेशन का नाम खराब मत करो, है ना? आ रहा है या नहीं आ रहा? आइए अब सुनना, कह रहा है two approaches of the strategic leadership. Approaches ना बोल के मैं बोल दूँगा दो कंसेप्ट हैं या दो वर्ड हैं जो मेरे को आपको समझाने हैं। पहला क्या है और दूसरा क्या है? ट्रांजैक्शनल। पहला ट्रांसफॉर्मेशनल और दूसरा ट्रांजैक्शनल। मैं एक एग्जांपल लेता हूं, उससे आपको समझ में आ जाएगा। जैसे गूगल का ऑनर कौन? आपने अभी सर्च करा तो गूगल, हाँ लैरी पेज। लैरी पेज आ रहा है। आप बताओ, उसने गूगल को फॉर्म करा, उसने काम करा होगा? हाँ, उसने काम करने के बाद बाद में अलग-अलग सीईओ अपॉइंट करे अलग-अलग देश में, लेकिन पहले तो उसने ही इनोवेट करा ना, उसने ही काम करा ना सारा। तो ऐसे लीडर को आप क्या बोलोगे, ट्रांसफॉर्मेशनल या ट्रांजैक्शनल? ट्रांसफॉर्मेशनल, यानी जो उस विजन के साथ आया, जिसने पहली बार उस विजन पे काम करा और कुछ बिल्ड करा ऐसा जिससे उसने पूरी ऑर्गेनाइजेशन को डेवलप कर दिया। आया समझ में? और हमारे जो सुंदर पिचाई हैं, जो अभी सीईओ हैं हमारे गूगल इंडिया के, वो क्या है, कैसे लीडर हैं? पूरे इंडिया को वो मैनेज कर रहे हैं, गूगल का जितना भी इंडिया का ऑपरेशन है वो मैनेज कर रहे हैं। वो क्या है बताओ, ट्रांजैक्शनल या ट्रांसफॉर्मेशनल? वो है हमारे ट्रांजैक्शनल लीडर। उनको अब एक ऑर्गेनाइजेशन मिल गई। वो सुनिएगा, जो ये वाला बंदा होता है ये ऑनर होता है, और जो ये वाला बंदा होता है ये कौन होता है, एम्प्लॉय होता है। अब उसको एक यहाँ पे इन्होंने ऑर्गेनाइजेशन बना दी और यहाँ पे सुंदर सर को रख दिया, और अब वो क्या कर रहे हैं, एक मैच्योर ऑर्गेनाइजेशन को सस्टेन कर रहे हैं। समझ में आ रहा है? एक मैच्योर ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर काम कर रहे हैं और जो उसमें इंक्रीमेंटल ग्रोथ हो सकती है वो इंक्रीमेंटल ग्रोथ वो ला रहे हैं। आ रहा है या नहीं आ रहा? समझ में आया? कोई और एग्जाम्पल आप मेरे को दो ट्रांसफॉर्मेशनल और ट्रांजैक्शनल का। अभी अभी ऊपर गया है नाम, धीरू भाई अंबानी, वो कैसे लीडर थे बताओ, है ना? और अब जो अनिल अंबानी, मुकेश अंबानी या उनके जो बच्चे हैं वो कैसे लीडर बनेंगे? ट्रांजैक्शनल। लेकिन वहां पे वो एम्प्लॉय नहीं बन रहे, है ना? तो वहां से वेराइटी ये थोड़ा सा कंफ्लिक्ट कर रहा है। ये वाला जो बंदा है ये कैसा लीडर होता है? ट्रांजैक्शनल होता है, यानी ये कई बार एम्प्लॉय भी होता है, कई बार एम्प्लॉय नहीं भी होता, ठीक है? क्या? हाँ सही है, हाँ बहुत सारे बंदे थे, लेकिन उनकी पूरी पीढ़ी है उसमें पीछे, अगर आप पढ़ोगे ना, बहुत सारे लोग थे, दादा परदादा तब से चला आ रहा है टाटा तो। हम्म, हाँ बहुत पहले का है, जमशेदपुर टाटा, उससे भी पहले लोग थे। आइए पढ़ा दूं आप, एक आइडिया मिल गया। हाँ बोलो, ट्रांसफॉर्मेशनल क्या होता है, ट्रांजैक्शनल क्या होता है? सेम क्वेश्चन आया हुआ है कि दोनों में आप मतलब इनको डिस्क्राइब करो, कौन कौन सी लीडरशिप क्या होती है। हाँ आपको एक आइडिया मिल गया, जैसे गूगल में मैंने बोला लेरी पेज जिन्होंने बनाया वो कौन है, बोलो बोलो, ट्रांसफॉर्मेशनल। और जो हमारे सुंदर पिचाई जी हैं वो कौन है, ट्रांजैक्शनल, है ना। ट्विटर किसने बनाया?
फेसबुक का ही था, जिसने भी बनाया वो पहले ऑनर था, अब आजकल किसने खरीद लिया? अब मस्क साहब क्या है उसके लिए? ट्रांजैक्शनल। समझ में आया? ट्रांसफॉर्मेशनल कौन था? जिसने बनाया था। आ रहा है नहीं आ रहा? हाँ नहीं। आइए, कह रहा है इट यूजेस द करिश्मा, है ना, and charisma. It uses the charisma and enthusiasm to inspire the people to work for the good of the organization, है ना। एंड कह रहा है it is appropriate to the in the turbulent and unsafe environment. मेरे को बताओ, जब उसने काम करा था या जब हमारे धीरू भाई जी ने काम करा था तो वो अन-, उनके लिए अनसेफ एनवायरनमेंट था, टर्बुलेंट एनवायरनमेंट था। कह रहा है ऐसे लोगों की जरूरत तब पड़ती है जब हमारी जो सिचुएशन होती है वो ऐसी होती है कि हम ट्रबल में हैं, हमारा बिजनेस नहीं चल पा रहा, तो ऐसा कोई बंदा अगर आता है तो वो बिजनेस को खड़ा कर देता है और चला देता है। समझ में आया? बोलो ना। नहीं तो इसकी जरूरत कब पड़ती है? टर्बुलेंट और अनसेफ एनवायरनमेंट में, है ना। कह रहा है in the industry to start और end of the product life cycle. कह रहा है जो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल का स्टार्टिंग का फेज होता है, दैट इज इनिशियल स्टेज जो होती है, है ना, इनिशियल ग्रोथ आता है और फिर डिक्लाइन आता है। तो कह रहा है इनिशियल पे ऐसे लोगों की जरूरत होती है और डिक्लाइन पे। इनिशियल पे क्यों? ज्यादा चैलेंजिंग है, वहां पे पहली बार प्रोडक्ट आ रहा है, पता नहीं चलेगा नहीं चलेगा, तो ऐसे लोगों की जरूरत वहां पे होती है। और जब हमारा डूब गया, डिक्लाइन में चला गया, तब ऐसे लोगों की जरूरत होती है। कह रहा है इन पुअरली परफॉर्मिंग ऑर्गेनाइजेशन अगर इनके हाथ में आ जाए तो वो चला देते हैं। आ रहा है या नहीं आ रहा? जैसे टाटा साहब के हाथ में एयर इंडिया दिया गया, अब वो चला रहे हैं, लॉस मेकिंग था, नहीं चल रहा था। आ रहा है नहीं आ रहा? कह रहा है these leader inspire the employ by offering the excitement, vision, intellectual stimulation and the personal satisfaction. They involve the follower in the mission and give them the vision of the higher purpose as to get the more dramatic changes in the organization. हो जाएगा? बोलो बोलो। हाँ आगे आइए, अब ट्रांजैक्शनल पढ़ते हैं। कह रहा है it uses the authority of its office to exchange the reward such as pay, status symbol. क्या बोला इन्होंने बताना? कह रहा है ये यूज करते हैं अथॉरिटी ऑफ इट्स ऑफिस, यानी ये कहाँ पे है? जॉब में है, और उस ऑफिस की अथॉरिटी इनको मिली हुई है। जैसे सुंदर पिचाई जी को गूगल इंडिया का सारा ऑपरेशन मिला हुआ है, to exchange the reward such as pay and the status symbol. ठीक है, अभी एक खबर और आई थी, सीए साहब जो हैं वैभव जी, उनको टेस्ला का कुछ बनाया गया है, है ना, सीएफओ बनाया है, सीएफओ बनाया है, है ना। आइए, तो जो अगर सीईओ बनेगा उसके हाथ में ऑपरेशन आ जाएंगे, है ना, वो कौन सा लीडर बनेगा बताओ? ट्रांजैक्शनल। आ रहा है नहीं आ रहा? लेकिन एलो-, एलॉन मस्क उसके लिए क्या है, टेस्ला के लिए? हाँ, ट्रांसफॉर्मेशनल। तो एक बंदा दोनों चीज हो सकता है, लेकिन वो बंदा ट्विटर के लिए क्या है? आ रहा है समझ में आपको? एक बंदा दोनों चीजें भी हो सकता है, और एक बंदा क्या, ये ग्रुप भी हो सकता है कोई। आ रहा है समझ में? आइए, कह रहा है it is more appropriate in the static environment and in the mature industry और in the organisation that are performing well. Google की बात कर लेते हैं, बहुत सिंपल है। कह रहा है they prefer a more formalise approach to motivation, setting clear goal with explicit reward and the penalty for achievement and non-achievement. These, these leaders try to build an existing culture and enhance the current practices. तो वो जो आप काम कर रहे हैं इंक्रीमेंटल ग्रोथ पे काम कर रहे हैं, और जो उनको, उनका एक फॉर्मलाइज तरीका है उस कल्चर में रह के वो काम कर रहे हैं और वो ग्रो कर रहे हैं उस ऑर्गेनाइजेशन को। ज़रूरी कहाँ पे है ये? मैच्योर स्टेज में, मैच्योर स्टेज में इस तरह के मैनेजर हायर करे जाते हैं स्टैटिक इन्वायरमेंट में, जहाँ पे ज़्यादा डायनेमिक नहीं है, अब चेंजेस ज़्यादा नहीं होंगे। समझ में आया? क्लियर है? बोलो बोलो। हाँ, अगला आइए कॉर्पोरेट कल्चर। कॉर्पोरेट कल्चर में पढ़ा नहीं रहा, वो खुद पढ़ लेना। कॉर्पोरेट कल्चर का मतलब वही है कि जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम कर रहे हो, जिस ऑर्गेनाइजेशन की आप बात कर रहे हो, उसका कॉर्पोरेट कल्चर कैसा है, उसका कॉर्पोरेट कल्चर कैसा है, उससे क्या फायदे मिलेंगे, क्या नुकसान मिलेंगे। देखिएगा इसमें बस एक ये है इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, एल ए और obsolete to the strategy execution, यानी क्या फेवरेबल चीजें हैं और क्या अनफेवरेबल चीजें हैं एक स्ट्रेटजी एग्जीक्यूशन में आपके एथिकल यानी कल्चरल एनवायरनमेंट को लेके। तो मेरे को बताओ, सिंपली बस यहाँ ये लिखा हुआ है, अगर आपका कल्चर और आपका जो विजन है वो मैच हो रहा होगा तो आपके लिए कैसे काम करेगा वो? फेवरेबली, है ना, बढ़िया काम करेगा, तो वो आपके लिए क्या हो जाएगा? एलाई हो जाएगा। और अगर आपका जो कल्चर है और जो आपका विजन है वो मैच नहीं कर रहा आपस में, तो वो कैसे काम करेगा? पढ़ के देख लो एक बार, पाँच मिनट दिए, दो मिनट दिए, पढ़ लो जल्दी फटाफट। सेम क्वेश्चन आया हुआ है, कब एलए होगा और कब ऑब्सोलेट होगा वो आपको बताना पड़ेगा। समझ में आया? तो सिंपली बस आपको यहाँ पे यही चीज़ लिखनी है कि अगर आपका विजन और आपका कल्चर मैच हो रहा है तो आपके लिए एलए हो जाएगा और अदरवाइज अनफेवरेबल हो जाएगा। चलें आगे, ये पढ़ लोगे ना खुद से। कॉर्पोरेट कल्चर कुछ भी नहीं है, बस वही है कि किस तरह की साइकोलॉजी आप रखते हो, किस तरह की आपकी हिस्ट्री रही है, किस तरह की आपकी वैल्यू है, क्या आपके ऑर्गेनाइजेशन की स्टैंडर्ड्स हैं। जैसे टाटा के बारे में पता है कि भैया ज़्यादा एथिक्स मतलब वैल्यू ज़्यादा है, एथिकल एनवायरनमेंट है वहाँ पे, आ रहा है या नहीं आ रहा? अडानी के बारे में आपको ये पता है कि भैया ग्रोथ अच्छी है, इतने कम टाइम में इतना ज़्यादा पैसा कमा लिया तो वहाँ पे ग्रोथ फटाफट से मिल जाएगी। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? तो वो कल्चर डिपेंड करता है कि किस तरह की आपकी हिस्ट्री रही है, किस तरह का बिहेवियर है आपकी ऑर्गेनाइजेशन का, किस तरीके से वो काम कर रही है, ये आपको खुद पढ़ना है, है ना। आइए, कह रहा है role of the culture in the strategy execution, पढ़ लोगे ये भी? हाँ पढ़ लोगे? आगे आ जाओ, मेरे को पढ़ाना है आपको ये एंटरप्रेन्योरशिप और इंट्राप्रेन्योरशिप क्या होता है ये बताइए। और एंटरप्रेन्योरशिप, ये लास्ट कंसेप्ट है हमारा। हाँ ऑलरेडी एग्जिस्टिंग को आ जाओ, मैं एक मेन चीज बता देता हूँ बस आपको, सुनना बहुत इजी है। इसका मतलब क्या होता है एंटरप्रेन्योरशिप, यानी वो बंदा नया बिजनेस खुद लाया है, बिल्कुल न्यू लाइन ऑफ बिजनेस है, वो किसी का एम्प्लॉय नहीं है और वो फ्री हैंडली काम कर रहा है, है ना, कोई नया स्टार्टअप लाने के लिए। और इंट्राप्रेन्योरशिप का मतलब क्या है बेटा? इंट्राप्रेन्योरशिप का मतलब है, इंट्राप्रेन्योरशिप का मतलब है कि आप क्या कर रहे हो वहाँ पे, किसी न्यू स्टार्टअप में आप एज ए एम्प्लॉय काम कर रहे हो, लेकिन आप भी किसी इनोवेशन पे, न्यू प्रोडक्ट पे या किसी सर्विस पे काम कर रहे हो, लेकिन एक बाउंड्री में रह के काम कर रहे हो। आप किसमें काम कर रहे हो? एक बाउंड्री में, ऑफ द लार्ज ऑर्गेनाइजेशन की बाउंड्री में रह के काम कर रहे हो, ठीक है। तो आपकी जो सक्सेस है वो रिवार्ड करी जाएगी वहाँ पे किसी भी तरह का, जैसे सैलरी का, सैलरी देके या पैसा देके या कुछ भी देके, है ना। सुनिए सुनिए प्लीज़, जैसे मैं एक एग्जांपल बता देता हूँ आपको, जैसे यश बैंक था, डूब रहा था, यश बैंक था, डूब रहा था, तो यश बैंक में हम क्या करते हैं, अश्नीर ग्रोवर को अपॉइंट कर देते हैं और उनको बोलते हैं कि भैया अब आप संभालो इसे। तो उस केस में वो बताओ क्या माने जाएँगे, इंट्रा हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि वहाँ पे वो एक जॉब पोजीशन पे अपॉइंट होंगे और वो उस बैंक को संभालेंगे। वो आइडिया नहीं लेके आए थे, वो उस प्रोडक्ट को लेके नहीं आए थे, उन्होंने वो लॉन्च नहीं करा था, वो उनका स्टार्टअप नहीं था, उनका आइडिया नहीं था। डन, समझ में आ रहा है? एग्जाम में आया हुआ है इसलिए इंपॉर्टेंट है, आप डिटेल में पढ़ लोगे। अच्छा, रिस्क जहाँ कहाँ पे ज़्यादा रिस्क होता है? यहाँ पे ज़्यादा रिस्क है, है ना, यहाँ पे कम रिस्क है क्योंकि एक बाउंड्री में रह के काम कर रहे हैं, एक जॉब में काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे स्टेबिलिटी होती है। ये क्रिएट करता है value through the recognition of business opportunity. अगर एक बार आपने कोई बढ़िया प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया, बन गया, धंधा बन गया, तो उससे आपका बहुत ज़्यादा वैल्यू क्रिएशन होगा। एग्जाम्पल है आपके सामने बोट कंपनी, है ना। Creating a enterprise and mobilising the resources, आप अच्छे से मोबिलाइज कर लोगे रिसोर्सेज को, है ना। ये भी पढ़ लेना एक बारी। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है, जो कंसीव करता है idea, starting the new venture, recognise करता है, यूटिलाइज अपॉर्चुनिटी को, और अरेंज करता है रिसोर्सेज एम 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 सारे, जैसे कि मैन, मटेरियल, मशीन और कैपिटल, एंड फेस करता है रिस्क और अनसर्टेनिटी, जैसे कि start setup a startup company, he is responsible for profit and loss of the company. Clear है? मैंने दो पार्ट आपके, मैंने दो पार्ट आपके लिए छोड़े हैं, जैसे कि कल्चरल वैल्यू वाला और एंटरप्रेन्योरशिप वाला, ये आप पढ़ लोगे। कोई भी हार्ड नहीं है, बहुत सिंपल है, अच्छे से हो जाएगा, आप प्लीज़ पढ़ लेना। आज के लिए इतना ही था, आपका चैप्टर नंबर सेवन खत्म हो गया और इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना last chapter, chapter eight. Done, thank you बच्चों।